Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel Learning with Pace. 9th class की Civics का ये है थर्ड चैप्टर। इससे पहले के चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करा दिए हैं। The chapter name is Electoral Politics. So basically हम इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे उसके बारे में यहाँ ओवरव्यू में बताया हुआ है। तो देखो, हम चैप्टर 1 में ना बहुत कुछ पढ़ चुके हैं डेमोक्रेसी के बारे में। उसमें हमने ये जाना था फर्स्ट चैप्टर में कि एक डेमोक्रेसी में ये पॉसिबल नहीं है कि हर एक इंसान डायरेक्टली रूल करे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं एंड वो रिप्रेजेंटेटिव्स हमारे बिहाफ पर रूल करते हैं, राइट। बट इस चैप्टर में हम जानेंगे कि इन रिप्रेजेंटेटिव्स को कैसे इलेक्ट किया जाता है, इलेक्शंस नेसेसरी क्यों होते हैं, इलेक्शन यूजफुल क्यों होते हैं डेमोक्रेसी में, इस बारे में बात करेंगे। एंड then किस तरीके से अलग-अलग, अ, पार्टीज के बीच में इलेक्टोरल कंपटीशन होता है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर हम ये जानेंगे कि कोई इलेक्शन डेमोक्रेटिक एंड एक इलेक्शन नॉन डेमोक्रेटिक इलेक्शन कैसे हो सकता है। So democratic and non democratic elections के बीच का हम डिफरेंस भी देखेंगे। Okay, and then rest of the chapters में हम इंडिया में इलेक्शंस की बात करेंगे। इसके अलावा इलेक्शन के हर स्टेजेस को ध्यान से देखेंगे एंड अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जिस तरीके से इलेक्शन होता है उसके बारे में बात करेंगे एंड, अ, हम डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट की भी बात करेंगे। तो चुनाव से लेकर चुनाव के रिजल्ट तक की हम पूरी स्टेज देखेंगे एंड हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि हर स्टेज में जो इलेक्शंस है वो कैसे होने चाहिए एंड हमारे देश में किस तरीके से इलेक्शन एक्चुअल में होते हैं। एंड फिर हम towards the end of the chapter ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इंडिया में आज तक फ्री एंड फेयर तरीके से इलेक्शन हुए हैं। फिर इसके बाद हम इलेक्शन कमीशंस, जो कि, अ, चुनाव एक समिति होती है, इनके बारे में बात करेंगे कि इनका क्या रोल है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस में। ठीक है, तो चलिए अब आगे अपना टॉपिक शुरू करते हैं। ये आ गया हमारा टॉपिक। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है why elections, assembly elections in Haryana. Haryana में जो असेंबली इलेक्शन हुए थे उनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो देखो, असेंबली इलेक्शंस जो होते हैं ना, ये स्टेट लेवल पर होते हैं। तो क्या होता है बेसिकली, एक राज्य में, एक स्टेट में अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती हैं। तो जैसे हरियाणा की अगर हम बात करें तो हरियाणा में 90 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, राइट। तो हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमएलए चुना जाता है। अब जिस पार्टी के सबसे ज्यादा एमएलए चुने जाते हैं उन एमएलए में से एक लीडर चुना जाता है जिसे हम कहते हैं सीएम, मतलब चीफ मिनिस्टर। ठीक है, तो ध्यान रखना कि असेंबली इलेक्शन जो है वो स्टेट लेवल पर होते हैं और जिससे हम सीएम चुनते हैं, हम चीफ मिनिस्टर चुनते हैं। ठीक है, अच्छा यहाँ पर आगे ना ये एक न्यूज़पेपर का कटआउट दिया गया है, इसको हम पढ़ लेते हैं, हालाँकि इसमें से एक दो लाइन ही इंपॉर्टेंट है।
The time is after midnight. अच्छा, यहाँ पर ना आपको, अ, ये सारे के सारे सेंटेंसेस प्रेजेंट टेंस में देखने को मिलेंगे। रीजन बीइंग कि ये, अ, न्यूज़पेपर का कटआउट है और ये 1987 का न्यूज़पेपर है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये न्यूज़पेपर का कटआउट है तो इसीलिए यूँ का यूँ यहाँ पर छापा हुआ है। सो, आधी रात से भी ज़्यादा टाइम हो चुका था, काफ़ी ज़्यादा क्राउड थी एंड क्राउड काफ़ी ज़्यादा उत्साहित थी क्योंकि वो अपने लीडर का भाषण सुनने के लिए बेताब थे, ठीक है। एंड क्राउड जो है वो कम से कम 5 घंटे से वेट कर रही थी कि अब हमारे लीडर आएँगे, अब आएँगे, तो वो अपने लीडर का वेट कर रहे थे। आपको पता है ना कि जब इलेक्शंस होते हैं उससे पहले जो पार्टीज होती हैं वो, अ, अलग-अलग एरियाज में जाकर भाषण देती हैं, लोगों को प्रॉमिसेस करते हैं कि वो उनके लिए क्या-क्या करेंगे, है ना। तो अब जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो क्राउड को संभाल रहे हैं, कह रहे हैं कि किसी भी टाइम जो है हमारे नेता आने वाले हैं। अब क्राउड फिर भी इतनी एक्सपेक्टेंट थी, मतलब इतनी उत्तेजित थी कि उनको ना अपने लीडर का बहुत ज़्यादा वेट था। जैसे ही कोई व्हीकल आसपास से जाता उनको लगता कि उनके लीडर आ गए हैं। तो यहाँ पर कौन से लीडर की बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है मिस्टर देवीलाल के बारे में, जो हरियाणा संघर्ष समिति के चीफ भी रह चुके हैं। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ये ध्यान रखना। So mister Devilal Thursday night को करनाल में भाषण देने वाले थे। ये 76 ईयर ओल्ड थे, काफ़ी बिजी चल रहे थे उन दिनों क्योंकि ये, अ, इलेक्शंस की तैयारी कर रहे थे। तो इनका जो प्रोग्राम है इलेक्शन की तैयारी का वो शुरू होता था 8 बजे सुबह के, एंड होता था 11 बजे रात के। एंड ये सुबह से ऑलरेडी 9 इलेक्शन, अ, जो एरियाज होते हैं ना, जो अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है, वहां पर जाकर इन्होंने भाषण ऑलरेडी दे दिया था। एंड ये पिछले 23 महीनों से, लगभग एक साल से ये जो है इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर बात हो रही थी, अ, चौधरी देवीलाल के बारे में। दिस न्यूज़पेपर रिपोर्ट, जो अभी हमने ये न्यूज़पेपर रिपोर्ट पढ़ी, it is about the state assembly election in Haryana. तो ये स्टेट असेंबली इलेक्शन के बारे में हमने पढ़ा जो कि हरियाणा में हो रहे थे। कब हो रहे थे? 1987 में। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि 1987 से पहले कांग्रेस का रूल चल रहा था हरियाणा में, ठीक है। एंड कांग्रेस के अपोजिट में ही चौधरी देवीलाल खड़े हुए थे। The state had been ruled by a Congress party led government since 1982। तो 1987 से पहले अगर हम 1982 की बात करें तो 1982 से लेकर 1987 तक कांग्रेस का रूल रहा था, ठीक है। हर 5 साल के बाद इलेक्शन होते हैं, तो कांग्रेस का रूल था। कांग्रेस के अपोजिट में खड़े थे चौधरी देवीलाल। तो चौधरी देवीलाल जो है ये एक अपोजिशन लीडर थे। इन्होंने एक मूवमेंट चलाया, न्याय युद्ध। न्याय युद्ध का मतलब है स्ट्रगल फॉर जस्टिस। न्याय का मतलब होता है जस्टिस, युद्ध का मतलब होता है संघर्ष करना, लड़ाई करना, है ना।
And formed a new party, और चौधरी देवीलाल ने एक नई पार्टी बना ली जिसका नाम है, जिसका नाम था लोकदल। ठीक है, तो अभी आप यहाँ पर समझे क्या, ऑल एंड ऑल देखो आपको समझना कैसे है। इस चैप्टर को हम ना बड़े ही, अ, एकदम डिटेल में करते जाएँगे, है ना। देखो 1982 से लेकर 1987 तक रूल रहा कांग्रेस का। ठीक है, तो अब 1987 में होने थे इलेक्शन। तो 1987 में जब इलेक्शन होने थे तो कांग्रेस के अपोजिट में कौन आए? अ, चौधरी देवीलाल, जिन्होंने पार्टी बनाई लोकदल पार्टी। ठीक है, लोकदल पार्टी जो है वो कांग्रेस के अपोजिशन में थी। लेकिन आप लोगों को एक बात बता दूँ, ये जो 1987 में इलेक्शन हुए थे ना, इसमें लोकदल पार्टी जीत गई थी, लेकिन फिर बाद में फिर से, अ, जो है कांग्रेस पार्टी दूसरे चुनाव में जीत गई। ठीक है, तो किस तरीके से पहले कांग्रेस पार्टी थी, 1987 में चुनाव हुए, लोकसभा ये लोकदल पार्टी जीत गई, फिर लोकदल पार्टी का टाइम जब खत्म हुआ फिर दोबारा से कांग्रेस पार्टी का रूल आ गया था। ठीक है, तो अब देखो जो ये चौधरी देवीलाल थे, इन्होंने, अ, जो है कांग्रेस के अगेंस्ट, अ, जो है, अ, ये अपोजिशन पार्टी में खड़े थे, तो इन्होंने एक नारा लगाया। नारा क्या था? न्याय युद्ध का, that means struggle for justice. तो ये लोगों को कह रहे थे कि हम जस्टिस लेकर रहेंगे। His party joined other opposition party to form a front against the Congress in election. इसके अलावा लोक दल जो पार्टी थी, जो कि चौधरी देवीलाल की पार्टी थी, इन्होंने अदर अपोजिशन पार्टी को भी अपने साथ जोड़ लिया ताकि ये कांग्रेस के अगेंस्ट लड़ सकें। In the election campaign Devilal said that if his party won the election, तो जब इलेक्शन कैंपेन हो रहे थे, इलेक्शन कैंपेन में जैसे मैंने बताया कि भाई जो नेता लोग होते हैं ना वो तैयारी करते हैं इलेक्शंस की, वो कैंपेन चलाते हैं, लोगों को भाषण देते हैं, लोगों को बताते हैं कि हम तुम्हारे लिए क्या-क्या करेंगे। तो इलेक्शन कैंपेन में चौधरी देवीलाल ने क्या कहा कि अगर वो इलेक्शन जीतते हैं तो वो क्या करेंगे। एक सेकेंड, नीचे से शायद कुछ स्किप तो नहीं हो गया। ओके, सो इन्होंने कहा कि अगर वो इलेक्शन जीतते हैं then his government, his government would waive the loan of the farmer and small businessman. देखो अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा आम जनता को कि भाई अगर मेरी पार्टी जीत गई तो मैं जो फार्मर्स जिसके ऊपर कर्ज चढ़ा हुआ है, लोन चढ़ा हुआ है, एंड स्मॉल बिजनेस जिसके ऊपर लोन चढ़ा हुआ है, उनके लोन मैं माफ कर दूँगा। ठीक है, तो ये बात किसने कही थी? चौधरी देवीलाल ने कही थी। He promised that this would be the first action of his government, कि सबसे पहले ये यही काम करेंगे कि जो किसान है, जो स्मॉल बिजनेसमैन है, उनके लोन को ये माफ कर देंगे।
The people were unhappy with the existing government. लोग ऑलरेडी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट से परेशान थे, नाखुश थे। तो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट थी कांग्रेस, इसी के अपोजिशन में लोकदल पार्टी थी जो देवीलाल की पार्टी थी। तो अब क्या हुआ ना कि लोग एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट से नाखुश थे, इसी टाइम पर देवीलाल ने कुछ ऐसी बात बोल दी जिससे सभी लोग उनकी पार्टी की तरफ इंक्लाइन हो गए। तो हुआ ये कि देवीलाल ने एक प्रॉमिस किया, इन्होंने कहा कि अगर मेरी सरकार बन जाएगी ना तो सभी फार्मर्स एंड जितने भी स्मॉल बिजनेसमैन हैं उनके लोन को हम माफ कर देंगे। तो लोगों ने जब ये वादा सुना तो लोगों ने लोकदल पार्टी को ही जिताया। तो जब इलेक्शन हुए तो लोकदल पार्टी और इनके साथ जो अलाइज पार्टीज थी, देखो यहाँ पर ऑलरेडी हमने बात की थी कि लोकदल पार्टी ने अलाइज पार्टीज जो कि कांग्रेस के अपोजिशन में अदर पार्टी थी उनको अपने साथ जोड़ लिया था। तो लोकदल पार्टी एंड जो अलाइज पार्टीज थी वो जीत गई। तो लोकदल पार्टी एंड इनके जो पार्टनर थे वो कितनी सीट लेकर जीते? तो 90 सीट में से 76 सीट्स, that means 76 seats जो है वो इनके नाम हुई। देखो अभी यहाँ पर 90 सीट्स का मतलब क्या है? होता यह है कि स्टेट में जो मतलब बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज होते हैं उन, उनमें कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया जाता है एंड हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन होते हैं। तो जैसे ये हरियाणा हो गया तो इसमें 90 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हो गई, ठीक है। ऐसे हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से एमएलए चुने जाते हैं। अब जिस पार्टी के सबसे ज्यादा एमएलए चुने गए हैं उनमें से फिर लीडर चुना जाता है, उसी लीडर को चीफ मिनिस्टर कहते हैं। ओके, तो 90 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से बेसिकली 90 सीट्स में से 76 जो सीट थी वो लोकदल पार्टी एंड इनके अलाइज की ही थी। अब लोकदल पार्टी ने अलोन, मतलब लोकदल पार्टी के अकेले में कितनी सीट्स थी? 60 सीट थी। तो ये मेजॉरिटी में थी, ठीक है। तो ये मेजॉरिटी में थी क्योंकि 60 सीट अकेले किसकी थी? लोकदल पार्टी की थी। एंड कांग्रेस के पास सिर्फ और सिर्फ 5 सीट आई थी। Once the election results were announced, the sitting chief minister resigned. जैसे ही इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस हुए, रिजल्ट की घोषणा हुई, वैसे ही जो चीफ मिनिस्टर थे ऑलरेडी एग्जिस्टेड, अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया और अब देवीलाल जो है वो चीफ मिनिस्टर बन गए। तो जो न्यूली इलेक्टेड एमएलएज थे, मतलब जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली थी लोकदल की, उन्होंने देवीलाल को अपना लीडर चुना। तो देवीलाल को जब अपना लीडर चुना तो स्टेट के जो गवर्नर थे उन्होंने देवीलाल को इनवाइट किया और जो राजा का कार्यभार था वो देवीलाल के हाथ में दे दिया। 3 days after the election result were declared, जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ इलेक्शन का, उसके 3 दिन के बाद देवीलाल को जो है चीफ मिनिस्टर बना दिया गया।
As soon as he became the chief minister, Devilal ji जैसे ही चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने जो प्रॉमिस किया था लोगों को, आम जनता को, वो प्रॉमिस उन्होंने पूरा किया। तो उन्होंने small farmer, agricultural labourers and small businessman, इनके जो बकाया ऋण था, जो लोन इनके ऊपर चढ़ा हुआ था, उस कर्ज को इन्होंने माफ कर दिया। ठीक है, अब इनकी पार्टी नेक्स्ट चार साल तक रूल करी, लेकिन जब 1991 में दोबारा से इलेक्शन हुए तो लोकदल पार्टी इस टाइम पर नहीं जीत पाई, बल्कि दोबारा से वापस से कौन सी पार्टी आ गई थी? कांग्रेस पार्टी। ठीक है, तो दोबारा से कांग्रेस पार्टी आ गई थी, तो ध्यान रखना। ओके, अगर जैसे कि देखो, अगर 1882 की बात करें तो कांग्रेस का रूल था, फिर 1887 की बात करें तो लोकदल पार्टी का रूल था, फिर 1991 की बात करें तो दोबारा से कांग्रेस पार्टी आ गई थी। हाँ, चलिए अब आगे वाला जो पार्ट है why do we need elections, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, वहां पर आपको time to time important notifications मिलती रहती है। Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. तो हमारा अभी टॉपिक है why do we need elections, हमें इलेक्शंस की ज़रूरत क्यों है, इसके बारे में हम बात करेंगे। Elections take place regularly in any democracy. जिस देश में डेमोक्रेसी होती है, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, वहां पर इलेक्शंस रेगुलरली हेल्ड किए जाते हैं, लाइक कुछ इंटरवल के बाद इलेक्शंस होते हैं। There are more than 100 countries in the world in which elections take place to choose people's representatives. That means कि पूरे वर्ल्ड में अगर बात की जाए तो 100 से भी ज़्यादा देश ऐसे हैं जहां पर इलेक्शंस होते हैं एंड उन इलेक्शंस में लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं एंड ये रिप्रेजेंटेटिव्स लोगों के बिहाफ पर रूल करते हैं। We also read that elections are held in many countries that are not democratic. देखो, हमने अभी तक ये भी पढ़ा कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है, इलेक्शंस होते हैं रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे। लेकिन हमने ये भी जाना कि जो देश डेमोक्रेटिक नहीं है, ठीक है, वहां पर भी इलेक्शंस होते हैं। But why do we need elections? सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये आता है कि हमें चुनाव की ज़रूरत क्यों होती है, हमें इलेक्शन की ज़रूरत है क्यों? अगर इलेक्शन नहीं होंगे तो क्या होगा, एंड इलेक्शन हो रहे हैं तो क्यों हो रहे हैं, उनसे हमें क्या फ़ायदा है, ये सारी चीज़ अब हम आगे पढ़ेंगे।
Let us try to imagine a democracy without elections. तो चलो अब हम ना एक इमेजिन करके देखते हैं, मतलब एक कल्पना करके देखते हैं कि एक ऐसा देश जहां पर डेमोक्रेसी तो है लेकिन वहां पर हम इलेक्शन कंडक्ट नहीं कर रहे। तो अब एक बात बताओ, एक ऐसा देश जहां पर डेमोक्रेसी है, that means सभी लोगों के ओपिनियन मैटर करते हैं, लेकिन वहां पर बिना इलेक्शंस के फिर आप लीडर कैसे चुनोगे? चलो इसके बारे में बात करते हैं। A rule of the people is possible without any election if all the people can sit together every day and take all the decisions. तो अगर हम ये बात करें कि एक डेमोक्रेटिक देश में हम इलेक्शंस कंडक्ट नहीं कर रहे, तो अब लीडर को कैसे चुना जाएगा? लीडर को ऐसे चुना जाएगा कि अब सब लोग साथ में इकट्ठे बैठेंगे एंड डिसीजन पर पहुंचेंगे। तो हमने ये बात ऑलरेडी चैप्टर वन में कर ली है that this is not possible in any large community. That means एक लार्ज कम्युनिटी में जहां पर करोड़ों की जनसंख्या हो, क्या ये पॉसिबल है कि सभी लोग साथ में बैठकर निर्णय लेंगे? आपको लगता है कि क्या ये पॉसिबल हो सकता है? ये पॉसिबल तो नहीं है बिल्कुल भी। इसके अलावा ना ही लोगों के पास उतना टाइम है एंड ना ही सब लोगों के पास उतनी नॉलेज है कि वो हर एक मैटर पर बोल पाए, अपने ओपिनियन रख पाए एंड एक डिसीजन पर पहुंच पाए। Therefore in most democracies people rule through their representatives. तो इसीलिए यहां पर डेमोक्रेसी की अगर हम बात करें तो इलेक्शन जो है वो क्या किए जाते हैं, हेल्ड किए जाते हैं एंड कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स को चुना जाता है एंड इसीलिए रिप्रेजेंटेटिव्स जो है हमारे बिहाफ पर रूल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is there a democratic way of selecting representatives without election? तो यहां पर यह कहा गया है कि क्या हम रिप्रेजेंटेटिव्स को बिना इलेक्शंस के डेमोक्रेटिक तरीके से चुन सकते हैं? तो इसका एक बार आंसर देखते हैं कि अगर हम रिप्रेजेंटेटिव्स को बिना इलेक्शन के डेमोक्रेटिक तरीके से चुनेंगे तो किस तरीके से चुन सकते हैं? तो हम रिप्रेजेंटेटिव्स को कुछ आधार पर चुनेंगे, जैसे कि उनके एज के आधार पर, उनके एज के हिसाब से, उनके अनुभव मतलब उनके एक्सपीरियंस के बेसिस पर हम उनको चुन सकते हैं, या फिर हम उनको बेसिस ऑफ एजुकेशन मतलब उन्होंने कितनी शिक्षा प्राप्त की है उनकी एजुकेशन के बेसिस पर चुन सकते हैं, या फिर उनकी नॉलेज के बेसिस पर हम चुन सकते हैं। लेकिन क्या इस बेसिस पर चुनना हमारे लिए इजी है? बिल्कुल भी इजी नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे लिए ये पता लगाना मुश्किल होगा या ये डिसाइड करना मुश्किल होगा कि कौन ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है एंड कौन दूसरे से ज्यादा नॉलेजेबल है।
But let us say that the people can resolve these difficulties. Clearly such a place doesn't require elections. तो चलो हम ये भी मान के चलते हैं कि हमने बिना इलेक्शंस के डेमोक्रेटिक तरीके से अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुना उनकी एज, एक्सपीरियंस, एजुकेशन, नॉलेज के आधार पर। लेकिन यहाँ पर अदर क्वेश्चन ये आ जाता है कि क्या हम ऐसे प्लेस को डेमोक्रेटिक प्लेस कहेंगे? कैसे प्लेस को? तो पहले हमने ये देखा कि बिना इलेक्शंस के हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को कैसे चुनेंगे, सब साथ में बैठेंगे एंड साथ में बैठकर जो है डिसीजन लेंगे एंड अपने लीडर को चुनेंगे। दूसरा लीडर कैसे चुना जाएगा बिना इलेक्शन के? उनकी एज, उनके एक्सपीरियंस एंड उनके एजुकेशन के आधार पर, उनके नॉलेज के आधार पर, ठीक है। तो इस तरीके से हम रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेंगे बिना इलेक्शन के। लेकिन क्या आप ऐसे देश को या ऐसे प्लेस को डेमोक्रेटिक कहेंगे जहां पर इन दो तरीकों से रिप्रेजेंटेटिव्स को चुना जा रहा हो? सो क्लियरली नो, हम ऐसे प्लेस को डेमोक्रेटिक प्लेस नहीं बोल सकते। इसके अलावा अब हम ये देखेंगे कि भाई अगर इलेक्शन नहीं होंगे तो क्या होगा। So how do we find out that if people like their representative और नॉट? तो हमें बिना इलेक्शन के कैसे पता चलेगा कि लोगों को अपने रिप्रेजेंटेटिव्स पसंद आ भी रहे हैं या नहीं पसंद आ रहे? How do we ensure that these representatives rule as per the wishes of the people? And हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो लीडर्स हैं, ये लोगों की विश के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे? इसके अलावा हमें इलेक्शन के बिना ये भी पता नहीं लग सकता कि रिप्रेजेंटेटिव्स लोगों की भलाई के लिए काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। How to make sure that those who the people do not like do not remain their representatives. And हमें ये भी कैसा पता चलेगा कि अगर लोगों को अपने रिप्रेजेंटेटिव पसंद नहीं आ रहे हैं तो अब उनको नेक्स्ट, अ, जो है रिप्रेजेंटेटिव नेक्स्ट टाइम पर नहीं बनना, ठीक है। तो इलेक्शंस में तो क्या होता है, जैसे कि सपोज करो अगर हमें कोई, अ, जो है रूलिंग पार्टी पसंद नहीं आ रही है तो हम नेक्स्ट इलेक्शन में उसको क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं एंड दूसरी पार्टी को हम विन करा सकते हैं। लेकिन अगर इलेक्शन नहीं होंगे और रिप्रेजेंटेटिव्स अगर ढंग से काम नहीं कर रहे होंगे तो हम उन रिप्रेजेंटेटिव्स को किस तरीके से रिमूव करेंगे, हम उनको रिमूव भी नहीं कर सकते हैं। So this requires a mechanism by which people can choose their representatives at regular intervals and change them. लेकिन अगर सपोज करो अगर इलेक्शंस होंगे और हमें अपने जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो पसंद नहीं आ रहे, उनका काम पसंद नहीं आ रहा है, तो हम उनको रेगुलर इंटरवल के बाद, मतलब जब इलेक्शन होंगे, हम उन्हें बदल सकते हैं, हम दूसरी सरकार बनवा सकते हैं।
If they wish to do so. That means कि अगर लोगों को करंट रिप्रेजेंटेटिव्स का काम पसंद नहीं आ रहा है तो नेक्स्ट इलेक्शन में उनको रिमूव किया जा सकता है एंड दूसरी पार्टी को जिताया जा सकता है। इसी मैकेनिज्म को हम कहते हैं elections. So therefore elections are considered essential in our times for any representative democracy. अब देखो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का मतलब बताती हूँ पहले और फिर ये पूरी लाइन का मतलब मैं बताऊंगी। देखो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का मतलब है कि एक ऐसा डेमोक्रेटिक देश या एक ऐसी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जहां पर रिप्रेजेंटेटिव्स लोगों के द्वारा इलेक्ट होते हों, ठीक है, लोगों के द्वारा इलेक्ट होते हों, जैसे कि हमारे देश में। तो अब क्या होता है कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में होता यह है कि इलेक्शंस को मेन you know crucial चीज माना जाता है, ये बहुत इसेंशियल है, ठीक है। इससे क्या होता है, हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं, अगर रिप्रेजेंटेटिव्स हमारी भलाई के लिए काम नहीं करेंगे तो हम दूसरी पार्टी को नेक्स्ट टाइम इलेक्शन में जिता देंगे। जिस तरीके से आपने किसके बारे में अभी रिसेंटली पढ़ा, हमने इसी चैप्टर में देवीलाल, चौधरी देवीलाल के बारे में पढ़ा था। तो पहले तो कांग्रेस थी हरियाणा में, फिर जो है लोकदल पार्टी आई, लोगों को लोकदल पार्टी का काम पसंद नहीं आया तो दोबारा से कांग्रेस को ले आए, ठीक है। तो यही क्या है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। एंड इसमें लोगों के हाथ में जो पावर होती है ना, वो इलेक्शंस के थ्रू पावर होती है, ठीक है। तो इलेक्शन में मेन पावर हम लोगों की ही है। In an election the voters make many choices. तो इलेक्शन में जो हम वोट देने वाले लोग हैं उनके पास बहुत सारी चॉइसेस होती हैं। They can choose who will make laws for them. वो उनको चुन सकते हैं जो उनके लिए सही कानून बनाएंगे। They can choose who will form the government and take major decisions. तो लोगों के पास ये भी पावर है कि उन लोगों को चुनना जो गवर्नमेंट बनाए, सरकार बनाए और सरकार बनकर लोगों के हित में काम करे एंड बड़े-बड़े डिसीजंस ले, लेकिन वो डिसीजंस अच्छे हों। They can choose the party whose policies will guide the government and law making. इसके अलावा वो ऐसी पार्टी को चुने जिनकी पॉलिसीज जो है वो सरकार को गाइड करें, कानून बनाने के लिए गाइड करें, ठीक है। So all and all power किसके हाथ में है? लोगों के हाथ में है। एंड लोग जो है इस पावर का अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो अच्छे से अच्छा रिप्रेजेंटेटिव्स चुनने में विश्वास रखते हैं। एंड ये जो पावर है लोगों के हाथ में इलेक्शंस की वजह से आती है। तो हम ही लोग हैं ऐसी पार्टी को चुनते हैं जो हमारे लिए कानून बनाते हैं, बड़े-बड़े डिसीजंस लेते हैं। एंड इसके अलावा जो वो कानून बनाते हैं तो उन कानून को दिशा निर्देश देने वाली पार्टी को भी हम ही चुनते हैं। क्यों? क्योंकि कानून जो है ना वो एक दायरे में बनाए जाते हैं। एंड कौन से दायरे को ध्यान में रखा जाता है? कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन को ध्यान में रखा जाता है वाइल मेकिंग लॉज, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what makes an election democratic, कि भाई एक इलेक्शन डेमोक्रेटिक है कि नॉन डेमोक्रेटिक है, इस बात का कैसे पता लगाया जाएगा। सो, इलेक्शन जो है वो बहुत सारे तरीकों से होते हैं। All democratic countries hold elections. देखो ये तो बहुत पक्की बात है कि भाई जो भी देश डेमोक्रेटिक होगा वहां पर तो इलेक्शंस होंगे ही होंगे, ये तो मैंडेटरी है। लेकिन हम ये भी देखते हैं बहुत सारे नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर इलेक्शंस होते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या जाना, अगर हम डेमोक्रेटिक कंट्रीज की बात करें वहां पर तो इलेक्शन होते ही होते हैं, लेकिन कुछ नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज में भी इलेक्शन होते हैं। तो हम इस बात का कैसे पता लगाएंगे या कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे कि डेमोक्रेटिक इलेक्शन है कि नॉन डेमोक्रेटिक इलेक्शन है, ठीक है। हालांकि इसके बारे में हमने चैप्टर वन में ब्रीफली पढ़ा था, हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी देखे थे, ठीक है। तो हमने कुछ ऐसे एग्जाम्पल देखे कंट्रीज में कि भाई जहां पर इलेक्शन तो होते हैं लेकिन वो इलेक्शंस डेमोक्रेटिक इलेक्शंस नहीं हैं। एंड उसी चीज को अब हम यहाँ पर रिकॉल करने की कोशिश करेंगे एंड हम कुछ यहाँ पर कंडीशंस जानेंगे, मतलब कुछ शर्तें जानेंगे कि एक डेमोक्रेटिक इलेक्शंस में क्या शर्तें होती हैं या क्या कंडीशंस होती हैं। तो सबसे पहला, everyone should be able to choose. तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज को याद करो, जिसकी उम्र 18 से अबव है उन सभी के पास जो है राइट्स होने चाहिए अपने रिप्रेजेंटेटिव्स चुनने का। So this means that everyone should have one vote and every vote should have equal value. That means कि सभी एडल्ट के पास वोट देने का अधिकार हो एंड उन सब का वन वोट जो होगा वो उतना ही इंपॉर्टेंट होगा जितना दूसरों का होगा। तो हर एक इंसान का एक वोट होगा एंड वो एक वोट सभी का इक्वल वैल्यू रखेगा, ठीक है। आगे कुछ और सेकंड, अ, कुछ और शर्तें देख लेते हैं। तो जो सेकंड कंडीशन है that is there should be something to choose from. अब देखो यहां पर क्या कहा गया है, there should be something to choose from का मतलब है कि भाई हमारे सामने ना डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज होनी चाहिए, ठीक है। तो ऐसे जब अलग-अलग पार्टीज होंगी तो हमारे पास जो है एक, अ, एक क्लियर पिक्चर समझ में आएगी हमें कि हमें किसको चुनना है। तो इनमें से जो सबसे बेस्ट होगा, जो सबसे बेस्ट पार्टी होगी, हम उन्हीं को चुनेंगे। Parties and candidates should be free to contest elections. And parties and जो कैंडिडेट्स हैं उनके पास ये पूरी आज़ादी होनी चाहिए कि वो इलेक्शन में खड़े हो सकते हैं। And should offer some real choices to the offers. And वो जो है इलेक्शंस के टाइम पर अपने वोटर्स को या लोगों को प्रॉमिसेस कर सकते हैं जो वो रियल में काम करेंगे, उसके बारे में लोगों को बता सकते हैं। तो इलेक्शंस के टाइम पर देखो हमने क्या देखा था कि चौधरी देवीलाल जो हैं उन्होंने बहुत सारी सभाएँ करी, बहुत सारे भाषण दिए, वो सुबह से लगते थे रात तक जो है भाषण देते रहते थे, लोगों को बताते थे कि मेरी पार्टी जब जीतेगी तो मैं ये करूंगा, आप लोगों के लिए वो करूंगा। तो उस टाइम पर, उस टाइम पर लोगों को कांग्रेस से बेटर लोकदल पार्टी लगी, तो इसीलिए लोकदल पार्टी को लोगों ने जिता दिया। क्यों जिताया? क्योंकि भाई उनके सामने बेटर ऑप्शन था। लेकिन फिर लोगों को पार्टी दल का, लोकदल पार्टी का काम पसंद नहीं आया तो दोबारा से वो कांग्रेस को ले आए। तो अब देखो हमारे पास अगर अलग-अलग पार्टीज होगी ना तो हमारे पास एक क्लियर विजन होगा कि हमें किसको जिताना है एंड जो सबसे बेस्ट पार्टी होगी हम उसी को जिताएंगे। एंड इलेक्शन में कौन खड़ा हो सकता है? देखो बात ऐसी है कि सभी कैंडिडेट के पास, सभी पार्टी के पास ये आज़ादी है कि वो इलेक्शंस में खड़े हो सकते हैं, ठीक है। अब थर्ड क्या है? थर्ड कंडीशन ये है, the choices should be offered at regular intervals. तो इलेक्शंस जो हैं वो रेगुलर इंटरवल पे होने चाहिए। So election must be held regularly every few years. तो कुछ साल के बाद जो है इलेक्शंस होने ही चाहिए, जैसे कि हमारे यहाँ पांच साल के बाद इलेक्शंस होते हैं। फोर्थ ये है, the candidate preferred by the people should get elected. चौथा कंडीशन ये है कि भाई कैंडिडेट ने जिसे चुना है, candidate preferred by the people should get elected. तो जिसे लोगों ने चुना है, जिस कैंडिडेट को चुना है, उसी को प्रेफरेंस मिलनी चाहिए। फिफ्थ है, election should be conducted in free and fair manner where people can choose as they really wish. इसके अलावा फिफ्थ कंडीशन ये है कि इलेक्शंस जो है वो फ्री एंड फेयर होने चाहिए, ठीक है, बिल्कुल फ्री, किसी का दबाव नहीं होना चाहिए इलेक्शंस पर। इसके अलावा ना ही जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो लोगों पर दबाव बना सकते हैं, ना ही लोगों को ब्राइब कर सकते हैं कि भाई तुमको हमारे लिए वोट देना है, है ना। तो इलेक्शंस जो होंगे वो फ्री एंड फेयर होंगे, किसी पार्टी के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। इसके अलावा किसी पार्टी के साथ कोई बायसनेस भी नहीं की जाएगी। ओके, एंड लोग अपने ही रिप्रेजेंटेटिव को चुनेंगे जिनको वो चुनना चाहते हैं, तो लोगों पर किसी भी तरीके का प्रेशर नहीं बनाया जाएगा। सो, जो भी हमने कंडीशंस पढ़ी, ये कंडीशंस देखने में सुनने में तो बहुत सिंपल एंड बहुत इजी लगती हैं, but there are many countries where these are not fulfilled. लेकिन बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जहां पर इलेक्शन तो होते हैं लेकिन ये शर्तें नहीं मानी जाती। In this chapter we will apply these conditions to election held in our country to see if we can call these democrat these democratic elections.
तो हम इस चैप्टर में यही जानने की कोशिश करेंगे कि जो ये हमने पांच कंडीशन पढ़ी, मतलब जो ये हमने पांच शर्तें पढ़ी, तो इन पांच शर्तों के मुताबिक क्या हमारे यहाँ इलेक्शन होता है हमारे देश में? अगर होता है तो क्या हमारे देश में जो इलेक्शंस होते हैं हम उनको डेमोक्रेटिक इलेक्शंस बोल सकते हैं? तो इन सब चीज़ों के बारे में हम जानेंगे इस चैप्टर में कि क्या हमारे देश में डेमोक्रेटिक इलेक्शंस होते हैं, और अगर डेमोक्रेटिक इलेक्शंस होते हैं तो क्या इन पांचों शर्तों को माना जाता है जो अभी हमने ये पांच शर्तें पढ़ी हैं। ठीक है, ये नेक्स्ट वाला जो टॉपिक है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you so much. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. तो हम लोग class 9th की Civics का थर्ड चैप्टर कर रहे हैं एंड इस चैप्टर में अभी हम बात करेंगे इस टॉपिक के बारे में। The topic is, is it good to have political competition? तो टॉपिक ये कह रहा है कि भाई क्या पॉलिटिकल कंपटीशन होना सही चीज है या नहीं है। तो हम यहाँ पर पॉलिटिकल कंपटीशन के कुछ प्रोज एंड कुछ कॉन्स की बात करेंगे। So elections are all about political competitions. देखो चुनाव में, इलेक्शंस में तो पॉलिटिकल कंपटीशन होता ही होता है, क्योंकि बहुत सारी पार्टीज एक दूसरे के अगेंस्ट में खड़ी होती है, एक दूसरे के अगेंस्ट में चुनाव लड़ती है एंड ऐसा होना भी चाहिए। हमारे सामने बहुत सारी पार्टी होंगी तो हम उनमें से बेस्ट पार्टी को ही चुन पाएंगे। ठीक है, सो इलेक्शंस में पॉलिटिकल कंपटीशन तो होता ही होता है, लेकिन ये जो कंपटीशन है ना, ये बहुत सारे फॉर्म ले लेता है, बहुत सारे रूप ले लेता है, क्योंकि इस पॉलिटिकल कंपटीशन की वजह से हमें बहुत सारे दंगे फसाद भी देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहला जो मोस्ट ऑब्वियस फॉर्म है वो ये है कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज में कंपटीशन होता है, मतलब राजनीतिक तौर पर कंपटीशन बढ़ जाता है। At the constituency level, it takes the form of competition among several candidates. तो कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल पे क्या होता है, अलग-अलग कैंडिडेट्स एक दूसरे के अपोजिट खड़े होते हैं एमएलए के फॉर्म में एंड उनको चुना जाता है। देखो कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में मैंने आपको इस चैप्टर की स्टार्टिंग में ही बताया था कि एक एरिया को पॉपुलेशन के हिसाब से अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया जाता है एंड अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में वहां के जो रेजिडेंट्स हैं वो जाकर वोट करते हैं एंड वहां से फिर एमएलए चुने जाते हैं। तो जिस पार्टी के सबसे ज्यादा एमएलए चुने जाएंगे ना, वही अपना लीडर फिर चुनते हैं स्टेट लेवल पर एंड जो इनके लीडर होते हैं फिर हम उनको कहते हैं सीएम, उनको एज अ चीफ मिनिस्टर नियुक्त किया जाता है। If there is no competition, election will become, elections will become pointless. लेकिन एक चीज भी ध्यान रखना कि भले ही ये कंपटीशन कितना भी डीप हो, कितना डार्क हो, लेकिन ये कंपटीशन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर कंपटीशन नहीं होगा अलग-अलग पार्टीज के बीच में या सेवरल कैंडिडेट्स के बीच में, तो इलेक्शन ना एकदम पॉइंटलेस हो जाएगा, बिना बात का, बिन मतलब का हो जाएगा। ओके, सो इलेक्शन के कोई मायने नहीं रहेंगे अगर पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन्स नहीं होगा तो। But is it good to have political competition? क्या पॉलिटिकल कंपटीशन होना सही है? Clearly an electoral competition has many demerits. लेकिन जो इलेक्टोरल कंपटीशन होता है, मतलब ये इलेक्शन वाला जो कंपटीशन है, ये इसके ना बहुत सारे डीमेरिट्स हैं, मतलब काफी सारे इसके कॉन्स भी हैं। It creates a sense of disunity and factionalism in every locality. तो देखो इलेक्टोरल कंपटीशन में होता ये है कि लोगों के बीच में, पार्टी के बीच में डिसयूनिटी आ जाती है, ठीक है। इसके अलावा फैक्शनलिज्म आ जाता है, मतलब ग्रुप में बट जाते हैं लोग। तो आज के टाइम पे आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे हैं जो बीजेपी को सपोर्ट करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो कांग्रेस पार्टी को सपोर्ट करते हैं। तो सबका अपना अलग-अलग ग्रुप है। अब क्या होता है ना कि अलग-अलग ग्रुप के लोगों के बीच में फैक्शनलिज्म आ जाता है, डिसयूनिटी आ जाती है, एंड ये एक दूसरे के साथ बस लड़ते भिड़ते रहते हैं। So you would have heard of people complaining of party politics in your locality. And आपने देखा भी होगा बहुत सारे लोग ना इस चीज़ की कंप्लेन भी करते हैं कि उनके एरिया में पार्टी पॉलिटिक्स हो रही है। तो होता ये है कि पॉलिटिक्स के नाम पे ना एक्चुअली लोग थोड़ा सा, अ, मतलब लो लेवल पर चले जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हेट्रेड फैल जाती है लोगों में, ग्रुपिज्म आ जाता है, पॉलिटिक्स के नाम पर दंगे फसाद होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, राइट। इसके अलावा कम्युनल राइट्स तक हो जाते हैं पॉलिटिक्स के नाम पर। Different political parties and leaders often, uh, level allegations against one another. तो होता यह है कि अलग-अलग जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, उनके जो लीडर्स होते हैं वो दूसरी पार्टीज पर अलग-अलग तरीके के एलिगेशंस लगाते हैं, आरोप लगाते हैं। अच्छा देखो, कुछ आरोप उसमें से सही भी होते हैं, कुछ आरोप उसमें से गलत भी होते हैं। Parties and candidates often use dirty tricks to win elections. देखो बहुत सारी पार्टीज एक दूसरे के अगेंस्ट में होती हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स चुनाव में लड़ते हैं, चुनाव के लिए खड़े होते हैं। तो इतना सारा कंपटीशन होने की वजह से जो पार्टीज एंड कैंडिडेट्स होते हैं वो जीतने के लिए कुछ डर्टी ट्रिक्स का भी यूज करते हैं, मतलब कुछ गलत चीजों का भी यूज करते हैं। जैसे कि या तो लोगों को ब्राइब दे देंगे, या फिर बहुत सारे रायट्स हो जाते हैं, बहुत सारे दंगे फसाद हो जाते हैं, या फिर ये पार्टी या कैंडिडेट रिलीजन के नाम पर लोगों को भड़का देते हैं। सो ऐसी बहुत सारी डर्टी ट्रिक्स को ये यूज करते हैं इलेक्शंस को जीतने के लिए।
Some people say that this pressure to win electoral fights doesn't allow sensible long-term policies to be formulated. तो ये बहुत सही बात है कहीं ना कहीं कि कुछ लोगों का ये कहना है कि ये जो इलेक्टोरल फाइट्स है, ठीक है, ये जो इलेक्टोरल फाइट्स है इन सब कैंडिडेट्स या पार्टीज के बीच में, इसकी वजह से होता ये है कि ये लोग ना एक दूसरे के साथ डर्टी ट्रिक्स खेलते हैं इलेक्शन जीतने का, एंड इसकी वजह से हमारे देश में एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी, मतलब एक अच्छी लॉन्ग टर्म पॉलिसी फॉर्मुलेट नहीं हो पाती, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोगों का कहना है कि इलेक्टोरल फाइट की वजह से हमारे देश में लॉन्ग टर्म, मतलब काफी लंबे समय तक एक सेंसिबल पॉलिसी फॉर्मुलेट नहीं हो पाती। Some people, some good people basically, so some good people who may wish to serve the country do not enter this arena. अब कुछ ऐसे अच्छे लोग भी हैं जो अपने देश के लिए करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन वो नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उनको पता है ये इलेक्टोरल फाइट्स में होगा क्या कि डर्टी ट्रिक्स को यूज किया जाएगा, तो कुछ अच्छे लोग ऐसे, अ, दलदल में नहीं फंसना चाहते। They do not like the idea of being dragged into unhealthy competition. तो पार्टीज के बीच में बहुत ज्यादा अनहेल्दी कंपटीशन होता है, इलेक्शन जीतने के लिए बहुत सारी ट्रिकबाजी करनी पड़ती है। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने देश को सर्व नहीं कर पाते, किस वजह से? कि वही वो ना सिर्फ और सिर्फ इस अनहेल्दी कंपटीशन से अपने आप को दूर रखना चाहते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर हम इस कंपटीशन में एक बार चले गए तो हम इस दलदल में फंस जाएंगे, ठीक है। Our constitution makers were aware about these problems. देखो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उनको पता था कि ऐसी प्रॉब्लम तो आएगी ही आएगी। कैसी प्रॉब्लम? कि भाई बहुत सारी पार्टीज एक दूसरे के अगेंस्ट खड़ी होंगी एंड पार्टी जीतने के लिए several candidates and several parties will use the dirty tricks. लेकिन फिर भी, फिर भी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे ना, उन्होंने फ्री कंपटीशन की ही डिमांड की एंड उन्होंने कहा कि अगर फ्री कंपटीशन होगा तो हमारे देश में लंबे समय तक ये सक्सेसफुल रहेगा। They did so because this system work better in long run. तो उन्होंने ऐसा इसलिए कहा था कि भाई फ्री कंपटीशन इसीलिए होना चाहिए। फ्री कंपटीशन का मतलब है कि कोई भी आकर चुनाव लड़ सकता है, एक पर्टिकुलर उम्र होनी चाहिए उस चीज के लिए आपकी, ठीक है। तो आप आकर चुनाव लड़ सकते हो एंड जो ये कंपटीशन होगा ये फ्री एंड फेयर होगा। एंड ये जो सिस्टम है फ्री कंपटीशन का, ये सिस्टम या इस तरीके का इलेक्शन लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बेस्ट है हमारे देश के लिए। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने जो है इसी सिस्टम को चुना, ये जानते हुए कि इसकी वजह से काफी सारी प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं।
In an ideal world all political leaders know what is good for the people. देखो, अगर हम एक आइडियल वर्ल्ड की बात करें, एक ऐसा देश जो आदर्श हो, तो आदर्श देश में होता क्या है? सब कुछ अच्छा अच्छा होता है, ठीक है। तो अगर हम एक आइडियल वर्ल्ड की बात करें तो वहां पर जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं उनको ये पता होता है कि जनता के लिए क्या सही है, क्या गलत है। एंड आइडियल वर्ल्ड में all the political leaders are motivated only by a desire to serve them. तो एक आइडियल वर्ल्ड में पॉलिटिकल लीडर्स को अपनी सारी ड्यूटी पता होती है, उनको ये भी पता होता है कि भाई अपने देश को सर्व करना है, लोगों की भलाई के लिए काम करना है, जनता के लिए काम करना है। So political competition is not necessary in such an ideal world. तो अगर हम ऐसे आदर्श देश की बात करें जहां पर पॉलिटिकल लीडर्स को अपनी सारी ड्यूटीज पता है एंड वो सारी ड्यूटीज को अच्छे से कर भी रहे हैं, तो अब एक बात बताओ, क्या ऐसे आइडियल वर्ल्ड में पॉलिटिकल कंपटीशन की जरूरत है? नहीं है ना। लेकिन ये बात हम सिर्फ एक आइडियल वर्ल्ड की कर रहे हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक इमेजिनेशन में ही पॉसिबल है। लेकिन अगर हम इसको रियलिटी में अप्लाई करें तो क्या आपको लगता है कि लीडर्स सही तरीके से काम करेंगे? अगर जनता के हाथ में पावर नहीं होगी ना तो लीडर्स तो अपने तरीके से काम करेंगे, भाई हमारे तरीके से थोड़ी ना करेंगे, समझ रहे हो? तो पावर किसके हाथ में? हम लोगों के हाथ में। एंड हम लोगों के हाथ में ये पावर है ना कि हम नेक्स्ट इलेक्शन में दूसरी पार्टी को जिता सकते हैं। यही डर पॉलिटिकल लीडर्स में बना रहता है एंड इसीलिए पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो ढंग से काम करते हैं एंड चाहे वो काम ना भी करना चाहें लोगों के लिए तब भी उनको मजबूरन काम करना पड़ता है, क्योंकि उनको पता है कि नेक्स्ट इलेक्शन में वरना जनता दूसरी पार्टी को जिता देगी। Okay, political leaders all over the world like all other professionals are motivated by desire to advance their political career. आजकल अगर हम बात करें पॉलिटिकल लीडर्स की तो ऑल ओवर द वर्ल्ड सभी पॉलिटिकल लीडर्स अदर प्रोफेशनल्स की तरह इसीलिए मोटिवेटेड रहते हैं कि उनको भी अपना करियर पॉलिटिक्स में आगे बढ़ाना है। They want to remain in power. तो सभी पॉलिटिकल लीडर्स चाहते हैं कि वो पावर में रहें, उनके हाथ में पावर रहे, ठीक है। To get power that means कि उनके हाथ में भी पावर रहे, उनके पास कुर्सी हो। सारी लड़ाई कुर्सी की ही तो है, जिसके पास कुर्सी है, जिसके पास चेयर है, उसके पास पावर है। एंड पोजीशन हो तो पोजीशन पे यहां पर चेयर की बात आ गई। तो देखो, कहने का मतलब यह है कि सभी पॉलिटिकल लीडर्स अपने पॉलिटिकल करियर को ही आगे बढ़ाने में लगे रहते हैं अदर प्रोफेशनल्स की तरह, एंड चाहते हैं कि वो पावर में रहें, उनके हाथ में पावर हो, उनके हाथ में कुर्सी हो।
They may wish to serve the people as well. इसके अलावा वो ये भी सोच सकते हैं कि भाई उनको लोगों के लिए काम करना है। देखो ये चीजें तो बेसिक हैं, उनको पावर तो चाहिए ही चाहिए, उनको कुर्सी तो चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा उनके मन में ये भी इच्छा हो सकती है कि वो लोगों के लिए भलाई, लोगों की भलाई के लिए काम करें। But it is risky to depend entirely on their sense of duty. लेकिन हमारे लिए सिर्फ यही सोच के रह जाना कि भाई हाँ ये जनता की भलाई के लिए काम करने के लिए आए हैं, इस चीज़ पर डिपेंड रहना तो मतलब सही नहीं है, ये थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। Besides even when they wish to serve the people they may not they may not know what is required to do so और their ideas may not match what the people really want. तो अब सोचो कि जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो चाहते हैं जनता की भलाई करना, देश को सर्व करना, लेकिन ये भी हो सकता है कि उनको ना पता हो कि किस तरीके से लोगों को सर्व किया जाए, किस तरीके से लोगों की भलाई के लिए काम किया जाए, या क्या पता उनके जो आइडियाज हैं वो आइडियाज हम जनता के आइडियाज से ना मैच हो। ठीक है। Now the question arise, how do we deal with this real life situation? तो हम इस रियल लाइफ सिचुएशन के साथ कैसे डील कर सकते हैं? So one way is to try and improve the knowledge and character of political leader. एक तरीका तो ये है कि हम अपने पॉलिटिकल लीडर्स की नॉलेज को एंड कैरेक्टर को इम्प्रूव करने का काम करें, मतलब उनके ज्ञान एंड चरित्र को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, सुधारने की कोशिश करें। दूसरा तरीका क्या हो सकता है? दूसरा तरीका ना थोड़ा रियलिस्टिक है। दूसरा तरीका ये है कि भाई एक ऐसा सिस्टम सेटअप किया जाए जहां पर पॉलिटिकल लीडर्स अगर अच्छे से काम करेंगे उनको रिवॉर्ड किया जाएगा, और अगर अच्छे से काम नहीं करेंगे तो उनको पनिश कर दिया जाएगा। बट एक क्वेश्चन यहां पर ये अराइज हो जाता है कि ये पनिशमेंट और रिवॉर्ड देने का फैसला कौन करेगा? द सिंपल आंसर इज, अब इसका आंसर क्या है? The people. तो पनिशमेंट एंड रिवॉर्ड देने का काम, रिवॉर्ड का मतलब है इनाम, पनिशमेंट का मतलब है सजा। तो अगर पॉलिटिकल लीडर्स अच्छे से काम करेंगी तो उनको रिवॉर्ड दिया जाएगा, अच्छे से काम नहीं करेंगी तो उनको पनिशमेंट दिया जाएगा। तो इसका फैसला कौन करेगा? इसका फैसला किया जाएगा जनता के द्वारा, लोगों के द्वारा। एंड लोग इसका फैसला कैसे करते हैं, रिवॉर्ड का एंड पनिशमेंट का फैसला वो करते हैं इलेक्टोरल कंपटीशन से, ठीक है ना। तो दैट मीन्स क्या है कि अगर हमें पार्टी का काम पसंद आ रहा है हम उसे दोबारा जिता देते हैं, तो ये रिवॉर्ड ही तो है इनके लिए, पॉलिटिकल लीडर्स के लिए। और अगर अच्छे से काम नहीं करेंगे तो हम इनको हटा देंगे, दूसरी पार्टी को ले आएंगे। तो जो पार्टी हार गई फिर वो उनके लिए क्या होगी, एक तरीके की पनिशमेंट होगी, है ना। फिर उनको दोबारा से जीतने के लिए री इलेक्शन में आना पड़ेगा, लोगों को मनाना पड़ेगा, लोगों को जो है अपनी एक अच्छी नीति या प्रोग्राम के साथ उन लोगों के सामने प्रेजेंट करना पड़ेगा अपने आप को कि भाई हम तुम लोगों के लिए ये करेंगे वो करेंगे, राइट। जिस तरीके से देवीलाल जी ने किया था, उन्होंने कहा था कि जो स्मॉल बिजनेसमैन हैं जो फार्मर्स हैं उनके लोन मैं माफ़ कर दूंगा, तो इसी वजह से लोगों को ये आइडिया, ये प्रोग्राम, ये स्कीम बहुत अच्छी लगी, लोगों ने उनको जिता दिया, लेकिन उन्होंने अच्छे से काम नहीं किया होगा तो इसीलिए लोगों ने उनको हटा दिया दोबारा से, है ना। Regular electoral competitions provide incentive to political parties and leaders. देखो रेगुलर टाइम पर, रेगुलर इंटरवल पर जो ये इलेक्टोरल कंपटीशन होते हैं, मतलब जो ये इलेक्शन होते हैं ना, ये एक तरीके का इंसेंटिव है सभी पॉलिटिकल पार्टीज एंड लीडर्स के लिए, क्योंकि ना इनको टाइम टू टाइम अपॉर्चुनिटी मिल जाती है इलेक्शन लड़ने के लिए। Now they know if they raise the issue that people want to be raised, तो पॉलिटिकल लीडर्स को ये पता है कि अगर वो ऐसे मुद्दों को उठाएंगे जो मुद्दे आम जनता भी उठाना चाहती है, ठीक है, या ऐसे इश्यूज को कंसर्न में लाएंगे जो इश्यूज आम जनता भी कंसिडर करती है, तो इससे पॉलिटिकल लीडर्स की पॉपुलैरिटी बनेगी, और पॉपुलैरिटी बनी तो क्या होगा, ये लोगों के दिल जीत लेंगे और इनको विक्ट्री मिल जाएगी। तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल लीडर्स को ये पता होता है कि अगर ये उन मुद्दों पर बात करेंगे जिन मुद्दों को, अ, आम जनता कंसिडर कर रही है या आम जनता जिन मुद्दों को उठा रही है, तो इससे होगा ये कि उस कैंडिडेट को या उस पार्टी को पॉपुलैरिटी मिलेगी एंड उसकी विक्ट्री के चांसेस, जीतने के चांसेस अच्छे बन जाते हैं। But if they fail to satisfy the voters with their work, they will not be able to win again. लेकिन अगर वो एक बार इलेक्शन जीत भी गए और उनका काम लोगों को पसंद नहीं आया, वोटर्स को पसंद नहीं आया, तो नेक्स्ट टाइम उनको वोट नहीं दिया जाएगा एंड वो पॉलिटिकल पार्टी फिर हार जाएगी, है ना। अब आगे काफी इंपॉर्टेंट लाइन कही गई है, तो ये कहा गया है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ और सिर्फ पावर में ही आना चाहती है, सिर्फ ये चाहती है कि उनके हाथ में पावर आ जाए, फिर भी उनको मजबूरन लोगों को सर्व करना पड़ेगा, लोगों की भलाई के लिए काम करना पड़ेगा, क्योंकि उनको पता है कि इलेक्शंस के राइट लोगों के हाथ में ही है। तो यहाँ पर हमने ये भी देखा कि इलेक्टोरल कंपटीशन में जो पॉलिटिकल पार्टी है ना, वो लोगों को सर्व करती ही करती है, चाहे वो मजबूरन ही क्यों ना सर्व करे, ठीक है। एंड ये सिमिलर सिचुएशन कुछ मार्केट की तरह ही है, जैसे कि एक शॉपकीपर है, वो चाहेगा कि भाई उसी का प्रॉफिट हो हर बार, है ना, तो वो अपने ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट की ही सोचेगा, लेकिन फिर भी उस शॉपकीपर को जो कस्टमर्स है उनको सही सर्विस देनी पड़ती है एंड शॉपकीपर को सही दाम लगाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि शॉपकीपर को पता है कि अगर वो सही दाम लगाएगा कस्टमर के आगे तो बार-बार कस्टमर उसी की शॉप पर आएगा एंड शॉपकीपर दाम तो अच्छा लगाएगा ही लगाएगा, इसके अलावा मटेरियल भी अच्छा देना चाहेगा, क्योंकि उसे पता है कि एक बार अगर कस्टमर मेरे यहाँ से ले गया तो दस कस्टमर को और लेकर आएगा, राइट।
And if he doesn't the customer will go to some other shop. लेकिन अगर शॉपकीपर कस्टमर की नीड्स का, डिजायर का ध्यान नहीं रखेगा तो क्या होगा, कस्टमर उठ के दूसरी शॉप पे चला जाएगा। सिमिलर सिचुएशन कहाँ देखने को मिलती है, इस पॉलिटिकल बाजी में देखने को मिलती है। सो पॉलिटिकल कंपटीशन में भी हमें यही देखने को मिलता है। चाहे भले ही पॉलिटिकल कंपटीशन की वजह से कितने भी ग्रुप बने, कितना भी डिवीजन हो, कितना भी डिसयूनिटी हो, कितने भी अगली लेवल पर ये लोग चले जाएं, finally it helps to force political parties and leaders to serve the people. लेकिन इससे होता यह है कि पॉलिटिकल कंपटीशन की वजह से चाहे मजबूरन में ही सही, लेकिन सभी पॉलिटिकल पार्टीज को लोगों के लिए काम करना ही पड़ता है, अपने देश को सर्व करना ही करना पड़ता है, क्योंकि उनको पता है कि अगर सही से काम नहीं किया तो नेक्स्ट टाइम पे बाय बाय टाटा ये वाला सीन हो जाएगा एंड हम लोग दूसरी पार्टी को जिता देंगे। तो इनको मजबूरन ये काम करना ही पड़ता है लोगों के लिए, लोगों की भलाई के लिए इनको काम करना ही करना है। सो, देखो इस तरीके की योजनाएं या इस तरीके के इलेक्शंस के टाइम पर इस तरीके की घोषणाएं ये लोग करते हैं कि मेरे पास ये योजनाएं हैं, ये घोषणाएं हैं, ये वादे हैं, है ना। लेकिन, लेकिन देखो भले ही ये कैंडिडेट्स हमारे सामने कितना भी भाषण दे के दें, यहाँ पर देखो पिक्चर के थ्रू बहुत ही फनी तरीके से बहुत सही समझाया हुआ है, लेकिन हम जनता क्या कहती है, मेरे पास वोट है। तो यहाँ पर देखो किसके हाथ में पावर दिख रही है आपको, जनता के हाथ में पावर दिख रही है, है ना। तो यहाँ पर ये दिखाया हो कि हम ना तख्ता पलट कर सकते हैं, अगर अच्छे से काम नहीं करोगे हम दूसरी पार्टी को जिता देंगे। बहुत अच्छी चीज यहाँ पर दिखाई है। चलिए ये वाला जो टॉपिक है ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you, bye bye. Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel Learning with Pace. हम लोग class 9 Civics का आज थर्ड चैप्टर कर रहे हैं। तो हम थर्ड चैप्टर में अभी बात करेंगे इस टॉपिक के बारे में। The topic is what is our system of elections. इससे पहले के पार्ट हमने ऑलरेडी कर लिए हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी तो आप सारी वीडियोस देख सकते हैं, उन सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक। तो अभी हम बात करेंगे कि भाई हमारे देश में जो ये इलेक्शन होते हैं, तो ये जो बेसिकली इलेक्शन होते हैं डेमोक्रेटिक हैं कि नॉन डेमोक्रेटिक हैं। तो अगर हमारे देश में इलेक्शंस डेमोक्रेटिक है तो इस चीज़ को हम कैसे जानेंगे? इस चीज़ को जानने के लिए हमें ये देखना होगा कि हमारे देश में इलेक्शंस होते कैसे हैं, ठीक है। तो देखो हमारे देश में इलेक्शन लोकसभा एंड विधानसभा में होते हैं।
लोकसभा एंड विधानसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो हर पाँच साल में कंडक्ट किए जाते हैं। तो लोकसभा के इलेक्शन सेंट्रल लेवल पर होते हैं एंड विधानसभा के इलेक्शन जो है स्टेट लेवल पर होते हैं। After five years the term of all the elected representative comes to an end. अब पाँच साल के बाद क्या होता है कि पाँच साल के बाद दोबारा से इलेक्शन होते हैं। तो दोबारा से इलेक्शन जब होते हैं तो जो ये पाँच साल का टेन्योर होता है रिप्रेजेंटेटिव्स का, ये एंड हो जाता है, मतलब इनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। अब इनको दोबारा से चुनाव लड़ना पड़ेगा। द लोकसभा और विधानसभा स्टैंड्स डिसॉल्व्ड। तो जब इनका टाइम पीरियड, इनका टेन्योर खत्म हो जाता है रिप्रेजेंटेटिव्स का, तो लोकसभा एंड विधानसभा डिसॉल्व हो जाती है एंड फिर इलेक्शन लड़े जाते हैं। So elections are held in all the constituencies at the same time, either on the same day और विद इन अ फ्यू डेज। अब यहाँ पर जो ये बात की गई है ना, इसको थोड़ा सा स्टार मार्क कर लेना, क्योंकि यहाँ पर ये बात की गई है लोकसभा के बारे में, ठीक है। तो देखो लोकसभा के टाइम पर जब लोकसभा चुनाव होते हैं, मतलब जब सेंट्रल लेवल पे चुनाव होते हैं, तो सेंट्रल लेवल पे जो चुनाव होते हैं वो पूरे देश में या तो सेम टाइम पे चुनाव होंगे सभी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, या फिर सेम डे पर होंगे, या फिर पूरे देश में जो चुनाव होंगे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में सेंट्रल लेवल पे, वो कुछ दिन का आगे पीछे का डिफरेंस होगा। इन्हीं को हम जनरल इलेक्शन कहते हैं। इसके अलावा sometimes election is held only for one constituency. कई बार क्या होता है, सिर्फ एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमें इलेक्शन कराने पड़ते हैं। क्यों कराने पड़ते हैं? टू फिल द वैकेंसी, ताकि एक वैकेंट सीट को फिल कराया जा सके। तो देखो क्या होता है कि अगर लाइक एक कार्यकाल के दौरान कह लो, या एक ये कह सकते हो आप, जब एक टाइम पीरियड चल रहा हो किसी पार्टी का एंड उसमें से अगर कोई मेंबर की डेथ हो जाती है, मतलब कोई रिप्रेजेंटेटिव की अगर डेथ हो जाती है या कोई मेंबर रेजिग्नेशन लेटर दे देता है, अपना इस्तीफा दे देता है, तो उसकी सीट खाली हो गई। तो जब उसकी सीट खाली हो जाती है तो उस सीट के लिए हमें एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन कराने पड़ते हैं। तो जब एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन कराने पड़े सीट को फिल करने के लिए, उसे हम बाय इलेक्शन कहते हैं। हालांकि इस चैप्टर में हम जनरल इलेक्शन पर फोकस करेंगे। अभी जो ये मैंने आपको बताया ना, ये सारा का सारा मैं एक बार फ्लो चार्ट में बताती हूँ एंड आप लोगों को लोकसभा विधानसभा दोनों का मैं डिफरेंस बताऊंगी, आपको सारी की सारी क्लैरिटी मिल जाएगी इस चैप्टर की, ठीक है। देखो यहां मैं लिख देती हूं लोकसभा एंड हम यहां लिख देते हैं विधानसभा।
अब देखो, लोकसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो सेंट्रल लेवल पर होते हैं, वेयर एज विधानसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो स्टेट लेवल पर होते हैं। विधानसभा को इंग्लिश में लेजिस्लेटिव असेंबली भी कहा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो चीज आपको यहां ध्यान रखनी है, जब लोकसभा के इलेक्शन होते हैं इसमें प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है। जब विधानसभा के इलेक्शन होते हैं स्टेट लेवल पर तो इसमें चीफ मिनिस्टर को चुना जाता है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, जब prime minister and chief minister को चुना जाता है तो हम डायरेक्ट इनके लिए वोट नहीं डालते। तो हम वोट किसके लिए डालते हैं, अब वो चीज क्लियर करते हैं। जब सेंट्रल लेवल पर इलेक्शन होते हैं तो हम सब वोटर्स क्या करते हैं, वोट डालते हैं। वोट डालकर जिनको हम चुनते हैं उनको ना कहा जाता है MP, that means member of parliament. And state level पर जब हम वोट डालते हैं तो एक मेजॉरिटी पार्टी जीतती है, ठीक है, एक मेजॉरिटी पार्टी जीतती है। अब देखो इन दोनों को अलग-अलग करके समझते हैं। अगर हम सेंट्रल लेवल पर बात करें तो सेंट्रल लेवल पर जब इलेक्शन होते हैं तो हम जब वोट देते हैं तो हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को चुनते हैं। इस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में ये जो लीडर्स होते हैं वो सभी अलग-अलग पार्टी से बिलोंग करते हुए होते हैं, ठीक है। अब ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में से जिसकी मेजॉरिटी में पार्टी जीती होगी, मेजॉरिटी में जो लोग जीते होंगे एक पार्टी के, वो अपने में से लीडर सेलेक्ट करते हैं, इलेक्ट करते हैं एंड उन्हें कहा जाता है प्राइम मिनिस्टर। वेयर एज अगर विधानसभा की बात की जाए तो हम लोग एक पार्टी को चुनते हैं, सिर्फ एक ही पार्टी मेजॉरिटी में होती है। जैसे कि हमने क्या देखा, हमने चौधरी देवीलाल के केस में ये देखा था कि जब हरियाणा में इलेक्शन हुए थे स्टेट लेवल पर तो सबने लोक दल को चुना था, ठीक है। लोक दल पार्टी को चुना तो वो एक पार्टी मेजॉरिटी में हुई। अब उस पार्टी के जितने लीडर्स थे उन्होंने एक अपना लीडर इलेक्ट किया एंड वही लीडर चीफ मिनिस्टर कहलाता है। आई बात समझ में? अगर हम एमपी की बात करें तो एमपी जो होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो अलग-अलग पार्टी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि कांग्रेस के भी होंगे, बीजेपी के भी होंगे, आम आदमी पार्टी के भी होंगे, अदर पार्टी के भी होंगे। बट जब स्टेट लेवल पर इलेक्शन होते हैं तो एक ही पार्टी के मेंबर मेजोरिटी में आते हैं एंड वही पार्टी की सरकार बनती है स्टेट लेवल पर। आई बात समझ में? अब एक डिफरेंस और है, लोकसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो पूरे देश में एक ही टाइम पर खत्म कर लिए जाते हैं, ठीक है। विधानसभा के जो इलेक्शन होते हैं वो स्टेट लेवल पर होते हैं, तो आपने देखा होगा कि स्टेट लेवल पर जो इलेक्शन होते हैं वो अलग-अलग पीरियड में होते हैं। कई बार आप देखोगे एक जगह हरियाणा में इलेक्शन हो रहे हैं, फिर कुछ टाइम बाद फिर दूसरे स्टेट में इलेक्शन हो रहे हैं, फिर कुछ टाइम बाद तीसरे स्टेट में इलेक्शन हो रहे हैं। लेकिन लोकसभा के जो इलेक्शन होते हैं सेंट्रल लेवल पर, वो पूरे देश के लिए एक ही टाइम पर, एक फिक्स टाइम पर होते हैं and with in time period खत्म कर लिए जाते हैं। एक तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब लोकसभा के बारे में आपको और क्या-क्या याद रखना है, देखो ये डिफरेंस तो आप कर ही लेना जो मैंने आपको बताया। अब सेंट्रल लेवल पर जब हमारे इलेक्शन होते हैं तो पूरी इंडिया को, पूरे देश को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा गया है। अब जाहिर सी बात है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा गया है तो अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज से क्या होते हैं, वोट डाले जाते हैं। अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से अलग-अलग पार्टी के मेंबर्स जीतते हैं। जैसे कि सपोज करो यहां से आम आदमी पार्टी के जीत गए, यहां से कांग्रेस के जीत गए, यहां से, अ, you know Lokdal party के जीत गए फॉर एग्जाम्पल, यहां से बीजेपी के जीत गए, यहां से दूसरी पार्टी के जीत गए। ये जो सभी जीते हुए लीडर्स होते हैं अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से, मतलब 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी से, तो ये सब लीडर्स जो हैं वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाते हैं। तो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी है तो 543 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हुए, ठीक है। लोकसभा में जो सीट्स होती हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कितनी होती हैं। अब ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं अलग-अलग पार्टी के होते हैं, बट इनमें से भी क्या होता है, एक मेजॉरिटी पार्टी होती ही होती है या दूसरी पार्टी के साथ अलायंस बना के वो मेजॉरिटी में आ जाती है। तो जो मेजॉरिटी में पार्टी होती है वो अपने में से लीडर इलेक्ट करते हैं एंड देन प्राइम मिनिस्टर को इलेक्ट किया जाता है। आई बात समझ में? एमपीज को हमने चुना एंड प्राइम मिनिस्टर को एमपीज ने चुना। आई बात समझ में? ठीक है, एक तो ये चीज आप क्लियर रखोगे। अब लोकसभा के सीट की बात करते हैं। देखो 543 सीट्स होती हैं एंड 2 जो सीट्स होती हैं अलग से वो एंग्लो इंडियन के लिए होती हैं। 543 के लिए तो हम लोग वोट देते हैं। अब 2 सीट्स जो एक्स्ट्रा एंग्लो इंडियंस के लिए हैं उनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। याद रखना ये चीज। एक और चीज इसमें ध्यान रखना कि जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बांटी जाती हैं वो पॉपुलेशन के हिसाब से बांटी जाती हैं, एरिया वाइज, पॉपुलेशन वाइज बांटी जाती हैं। अब ये जो चीज है ना, कई बच्चों को इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन थी कि लोकसभा में कितनी सीट है। 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा हुआ है, प्लस 2 जो सीट है वो एंग्लो इंडियन के लिए है। ये चीज ध्यान रखना। सिर्फ आपको इतना ही डिफरेंस इसमें अभी याद रखना है। हालांकि टेंथ में भी आप इस चैप्टर को पढ़ोगे, आगे जाके इस चैप्टर को और भी अच्छे से डिटेल में पढ़ोगे, तो जिस हिसाब से जो जो डिटेल में आता जाएगा उसको हम करते जाएंगे। ओके, चलिए आगे बात करते हैं इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में।
You read about the people of Haryana electing 90 MLAs. देखो आपने ना चौधरी देवीलाल के टॉपिक में ये जाना था कि भाई हरियाणा को 90 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा गया। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी बढ़ती है ना, ये पॉपुलेशन एरिया के हिसाब से बढ़ती है। तो हरियाणा में 90 एमएलएज को इलेक्ट किया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि 90 एमएलएज को कैसे इलेक्ट किया गया, क्या सभी लोग हरियाणा में 90 एमएलएज को जाकर वोट करते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। तो आइए इस चीज को और थोड़ा डिटेल में जानते हैं। In our country we follow an area based system of representation. तो हमारे यहाँ क्या होता है, एरिया के हिसाब से जो है, अ, डिवाइड किया जाता है कि भाई कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पर बनेगी। So perhaps this is not the case. तो हमारे यहाँ होता यह है कि एरिया बेस्ड सिस्टम को फॉलो किया जाता है, मतलब हमारे देश को ना अलग-अलग एरिया में बांट दिया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है for the purpose of elections. देखो ये पूरा देश हो गया, इसको अलग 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 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया जाएगा। क्यों बांटा जाएगा? ताकि इलेक्शंस इजी तरीके से हेल्ड किए जा सके, मैक्सिमम लोग वोट दे सके एंड लोगों को वोट देने में सुविधा हो। So these areas are called electoral constituencies. Electoral constituencies का मतलब हमारे देश को अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांट दिया जाता है एंड फिर हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शंस होते हैं एंड जहां इलेक्शन होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? Electoral constituency. The voter who live in an area elect one representative. तो जो जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में रहेगा, जो जिस एरिया में रहेगा वो वहां जाकर वोट देगा, दूसरे एरिया में जाकर वो वोट नहीं देगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। For Lok Sabha elections the country is divided into 543 constituencies. देखो ये चीज तो मैंने आपको अभी बताई थी कि लोकसभा के जो इलेक्शंस होते हैं ना, ये सेंट्रल लेवल पर होते हैं। ठीक है, कौन से लेवल पर होते हैं? सेंट्रल लेवल पर होते हैं। तो ये जो इलेक्शंस होते हैं ये सेंट्रल लेवल पर होते हैं, तो इसमें होता ये है कि हमारे देश को ना 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा गया है लोकसभा के इलेक्शंस के लिए। तो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से जो रिप्रेजेंटेटिव्स चुने जाते हैं उन रिप्रेजेंटेटिव्स को हम क्या कहते हैं? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, या फिर शॉर्ट फॉर्म में हम एमपी कहते हैं। ठीक है, आई बात समझ में? अब चलिए आगे बढ़ते हैं। One of the feature of democratic election is that every vote should have equal value. तो अगर हम डेमोक्रेटिक इलेक्शन का एक फीचर देखें तो हमें ये तो पता है कि भाई हर वोट का जो है वैल्यू है, हर एक एडल्ट को एक वोट देने का अधिकार है, one vote and equal value for all. मतलब जो हम वोट दे रहे हैं एंड जो प्राइम मिनिस्टर वोट दे रहे हैं दोनों का इक्वल वैल्यू है। Okay, That is why our constitution requires that each constituency should have a roughly equal population living within. तो अब देखो, अब ये जो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी है इनमें वोट होते हैं। अब वोट इक्वल तरीके से हो, इक्वल पॉपुलेशन हो, इसीलिए जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो पॉपुलेशन होती है वो लगभग रफली इक्वल ही होती है, ताकि जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, है ना। Similarly each state is divided into a specific number of assembly constituencies. That means कि जिस तरीके से हमने लोकसभा में देखा कि पूरे देश को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांटा जाता है, ऐसे ही स्टेट में भी क्या होता है, स्टेट में भी एरिया वाइज डिविडेशन होती है। तो एरिया वाइज डिवाइड कर दिया जाता है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी बना जा, बना दी जाती है विधानसभा के चुनाव के लिए। एंड इन दिस केस जो रिप्रेजेंटेटिव चुने जाते हैं स्टेट लेवल पर उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं एमएलए, जिसकी फुल फॉर्म है member of legislative assembly. Each parliamentary constituency has within it several assembly constituencies. That means कि हर एक पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में सेवरल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती हैं, तब जाकर स्टेट लेवल पर एमएलएज को चुना जाता है। ऐसा ही सेम जो प्रिंसिपल है वो पंचायत एंड म्युनिसिपल इलेक्शन में भी अप्लाई होता है। जैसे कि हर एक गांव या टाउन को अलग-अलग वार्ड में बांट दिया जाता है, ठीक है। एंड ये जो वार्ड है ये कॉन्स्टिट्यूएंसीज की तरह ही वर्क करते हैं। जैसे कि देखो, अगर हम सेंट्रल लेवल पर जब लोकसभा के इलेक्शन होते हैं तो पूरे देश को हम अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांटते हैं। एंड जब स्टेट लेवल पर इलेक्शन होते हैं तो हम क्या करते हैं, स्टेट कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटते हैं। इसी तरीके से जब लोकल लेवल पर इलेक्शन होते हैं, म्युनिसिपल इलेक्शन होते हैं या पंचायत के लिए इलेक्शन होते हैं, तो हम हर गांव एंड टाउन को वार्ड में बांट देते हैं। सो ईच वार्ड से क्या होता है, एक मेंबर को इलेक्ट किया जाता है या एक लोकल बॉडी को इलेक्ट किया जाता है। Sometimes these constituencies are counted as seats for each constituency represent one seat in assembly. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि हम ना इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को सीट्स भी कहते हैं, ठीक है। इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को हम सीट्स भी कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं हम? क्योंकि हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो रिप्रेजेंट करती है एक सीट को, ठीक है। इसीलिए हम क्या कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसीज को सीट्स भी कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोकदल की बात करें तो लोकदल ने 60 सीट जीती थी हरियाणा में, ठीक है। अब ये सीट का मतलब क्या है, इस सीट का मतलब है assembly constituency. So it means that candidates of Lok Sabha won In 60 assembly constituency. तो अगर हम ये कहते हैं कि किसी पर्टिकुलर, अ, पार्टी के लोगों ने 60 सीट जीत ली, तो इसका मतलब है कि उन्होंने 60 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में विक्ट्री हासिल कर ली है। तो इसीलिए हम कॉन्स्टिट्यूएंसी को सीट्स भी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने लोकदल पार्टी के बारे में बात की थी कि लोकदल पार्टी ने 60 सीट जीत ली है हरियाणा में, तो that means कि 60 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी स्टेट लेवल पर उन्होंने जीत ली है। 10 लोकदल हैड 60 एमएलए, तो इसीलिए उनके कितने एमएलए हुए? 60 एमएलए। तो क्या समझे, 60 सीट का मतलब ये है कि भाई 60 मतलब 60 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो है उन्होंने मेजॉरिटी हासिल कर ली है। ओके, एंड उनके कितने एमएलए निकल कर आए? 60 सीट मतलब 60 एमएलए। आई बात समझ में? तो इस तरीके से हम जो है इसको रेफर करते हैं। चलिए अब आगे वाला पार्ट एक बार देख लेते हैं। आगे वाला पार्ट हमारा है रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग बात करेंगे रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज के बारे में। Our constitution entitles every citizen to elect her और his representative. देखो, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सभी नागरिकों के पास ये अधिकार है कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट कर सकते हैं and to be elected as a representative. And इसके अलावा हमारे संविधान में ये अधिकार भी हर एक नागरिक के पास है कि आप एज अ रिप्रेजेंटेटिव भी चुनाव लड़ सकते हैं, ठीक है। तो पहली लाइन में ये कहा गया है कि आप सभी को वोट देने का अधिकार है। इसके लिए आपकी उम्र जो है कुछ सर्टेन एज होनी चाहिए, दैट इज अबव 18, एंड आपको वोट देने का अधिकार है, आपके वोट की पूरी वैल्यू है एंड आपसे ये राइट कोई नहीं छीन सकता। इसके अलावा आप एज अ रिप्रेजेंटेटिव भी चुनाव लड़ सकते हैं, बट आपको थोड़ी बहुत टर्म्स एंड कंडीशंस पूरी करनी होगी। जैसे कि चुनाव लड़ने के लिए आपकी एज 25 साल की होनी चाहिए, इससे अबव होनी चाहिए, ठीक है। The constitution makers however were worried that in an open electoral competition certain weaker section may not get a good chance to get elected, uh, to the Lok Sabha and the state legislative assembly. देखो यहाँ पर ये कहा गया है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, जो संविधान बना रहे थे, उनको ना इस बात की ऑलरेडी पहले ही चिंता थी एंड पहले उन्होंने ये चीज देख ली थी कि अगर एक ओपन इलेक्टोरल कंपटीशन होगा हमारे देश में, ओपन इलेक्टोरल कंपटीशन का मतलब ये होता है कि हर वो नागरिक जिसकी उम्र 25 साल से अबव है तो वो चुनाव लड़ सकते हैं, तो ये होता है ओपन इलेक्टोरल कंपटीशन।
तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स को ये पता था कि अगर ओपन इलेक्टोरल कंपटीशन होंगे ना तो इसमें नुकसान वीकर सेक्शन का होगा, क्योंकि जो लोग अपर क्लास के हैं या अपर सेक्शन से बिलोंग करते हैं तो क्या पता वो वीकर सेक्शन को आगे जाने ना दे एंड वीकर सेक्शन को ना वो लोकसभा एंड ना ही स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में चुनाव लड़ने दें। They may not have the required resources, education and contact to constant and win election against others. अब इसके पीछे कुछ रीजन ये भी हो सकते हैं कि भाई वीकर सेक्शन शायद इसलिए ना चुनाव लड़ पाए कि क्या पता उनके पास गुड रिसोर्सेज ना हो, या फिर उनके पास एजुकेशन ना हो, या फिर उनके पास कोई ऐसे कॉन्टैक्ट ना हो, एंड या फिर उनके पास जो है कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी ना हो, ठीक है, कि वो दूसरों के अगेंस्ट लड़ पाए। So those who are influential and resourceful may prevent them from winning election. तो ऐसे लोग जो ऑलरेडी इन्फ्लुएंशियल हैं, जो ऑलरेडी बहुत पावरफुल हैं, जिनके पास सभी रिसोर्सेज हैं, तो वो वीकर सेक्शन को सप्रेस करने की कोशिश करेंगे एंड उनको इलेक्शंस नहीं जीतने देंगे। इफ दैट हैपन्स, अगर ऐसा होता है, our parliament and assemblies would be deprived of the voice of significant section of our population. देखो यहाँ पर यह कहा गया है कि अगर ऐसा होता है कि एक इन्फ्लुएंशियल पावरफुल इंसान या एक influential powerful section weaker section को दबाने की कोशिश करेगा एंड वीकर सेक्शन को चुनाव नहीं लड़ने देगा, तो इससे होगा ये कि हमारी पार्लियामेंट एंड जो असेंबली है वो इतनी सारी पॉपुलेशन तक उन, उ, वो नहीं पहुंच पाएंगे, या ये कह लो इतनी सारी पॉपुलेशन की आवाज असेंबली तक एंड पार्लियामेंट तक नहीं पहुंच पाएगी। क्योंकि free and fair electoral competition का मतलब ये है ना कि जितनी भी जनता है हर एक कोने से कोई भी सेंट्रल लेवल पर एंड स्टेट लेवल पर, अ, जो चुनाव है वो लड़ सकते हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन। लेकिन अगर वीकर सेक्शन को दबाया जाएगा तो इससे होगा क्या, एक सेक्शन हमेशा दबता रहेगा एंड ऐसे टाइप के, अ, जो चुनाव होंगे जहां पर वीकर सेक्शन को दबा दिया जाएगा, ऐसे टाइप को, टाइप के चुनाव को हम फुल्ली डेमोक्रेटिक नहीं बोल सकते। That would make our democracy less representative and less democratic. तो इससे हमारा देश जो है वो लेस डेमोक्रेटिक बनेगा, ठीक है। लेकिन डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि हर एक सेक्शन के लोग इक्वल हैं एंड इक्वली उनके पास अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए इलेक्शन लड़ने की। सो, इस प्रॉब्लम को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने अच्छे से कंसीडर किया एंड इसका एक सॉल्यूशन भी दे दिया। तो देखो मेकर्स ने क्या करा, They thought of a special system of reserved constituencies for the weaker section. Weaker section के लिए कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज को रिजर्व कर दिया गया। अब इसका मतलब क्या है, देखो जैसे कि हमारा पूरा देश जब लोकसभा के इलेक्शन होते हैं तो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांटा हुआ है। तो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज ऐसी हैं जिनको रिजर्व किया गया किसके लिए, सिर्फ और सिर्फ एससी एसटी के लोगों के लिए, ठीक है। And not only SC ST बल्कि विमेन को भी इसी में डाला गया था, क्योंकि विमेन को भी पहले से बहुत डिस्क्रिमिनेट किया आता जा रहा है, उनको सप्रेस किया आता जा रहा है। सो विमेन के लिए भी इन्होंने कुछ सीट्स को रिजर्व किया था, ठीक है। आई बात समझ में? तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं तो उसमें से कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज को सिर्फ और सिर्फ रिजर्व किया जाएगा एससी के लिए, एसटी के लिए, एंड उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में सिर्फ और सिर्फ एससी एसटी ही चुनाव लड़ सकते हैं। Some constituencies are reserved for people who belong to the scheduled caste. तो कॉन्स्टिट्यूएंसी में कुछ सीट रिजर्व की एससी के लिए, स्केड्यूल्ड कास्ट के लिए एंड एसटी के लिए, स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए। In a SC reserved constituency only some who belongs to scheduled caste can stand for election. जो कॉन्स्टिट्यूएंसी सिर्फ और सिर्फ एससी के लिए मतलब स्केड्यूल्ड कास्ट के लिए रिजर्व की गई है तो उसमें ओनली स्केड्यूल्ड कास्ट के कैंडिडेट ही इलेक्शन में चुनाव लड़ सकते हैं। सिमिलरली जो सीट्स एसटी के लिए रिजर्व की गई है तो उसमें भी जो कैंडिडेट चुनाव लड़ेंगे वो सिर्फ और सिर्फ एसटी के, एसटी कास्ट से ही बिलोंग कर, करते होने चाहिए, ठीक है। सो ऑल एंड ऑल इसका मतलब ये है कि जो सीट जिसके लिए रिजर्व वही उस पर जाकर बैठेगा। सो ऑल एंड ऑल इसका मतलब ये है कि भाई जिसके लिए जो सीट रिजर्व होगी सिर्फ वही चुनाव लड़ेगा उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से, ठीक है। जैसे कि सपोज करो आपकी क्लास में जो रोल नंबर वाइज आपको बिठाया जाता है, तो जब आपका जहाँ पर रोल नंबर आता है जिस डेस्क पर, आप वहीं बैठते हो, आप आगे पीछे नहीं बैठ सकते, राइट। सो इसी तरीके से जो सीट्स हैं वो रिजर्व कर दी जाती हैं एससी एसटी के लिए, ओके। सो अगर हम 2019 की बात करें तो 2019 के आंकड़े के हिसाब से लोकसभा के जो चुनाव हैं उनमें से 84 सीट्स रिजर्व की गई थी स्केड्यूल्ड कास्ट के लिए एंड 47 सीट्स जो है वो रिजर्व की गई थी स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए। तो देखो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से 84 सीट्स, 84 सीट्स किसके लिए थी? एससी के लिए थी एंड इन कॉन्स्टिट्यूएंसी से सिर्फ और सिर्फ एससी कैंडिडेट ही लड़ सकते थे। इसके अलावा 47 सीट्स रिजर्व की गई स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए एंड इन, अ, सीट से लाइक 47 कॉन्स्टिट्यूएंसी से ओनली एसटी के कैंडिडेट ही चुनाव लड़ सकते थे। तो ये डाटा हमारे पास है 26 जनवरी 2019 का।
This number is in proportion to share in total population. Thus, the reserved seats for SC and ST do not take away the legitimate share of any other social group. So so, कहने का मतलब है कि भाई ये पॉपुलेशन के हिसाब से जो है टोटल पॉपुलेशन के प्रोपोर्शन के हिसाब से सीट्स दी जाती हैं इनको। ऐसा भी नहीं है कि सारी सीट्स एस सी एस टी को दे देंगे तो अदर सोशल ग्रुप क्या करेंगे, है ना, तो वो तो दूसरे ग्रुप के लिए भी नाइंसाफी हो जाएगी। So all and all S C S T का इस तरीके से ध्यान रखा जाता है कि इनको ना, इनको भी सप्रेस ना किया जाए, इनको भी इक्वल मौका मिले इलेक्शन में लड़ने का। इसके अलावा अदर सोशल ग्रुप के भी जो लेजिटिमेट राइट है वो भी छीने ना जाए। इस तरीके से सीट्स को रिजर्व किया जाता है, ठीक है। This system of reservation was extended later to other weaker sections at the district and local level. ये जो सिस्टम ऑफ रिजर्वेशन है अभी तक तो एस सी एंड एस टी का था, लेकिन बाद में हुआ ये कि इसको एक्सटेंड कर दिया गया अलग-अलग लेवल पर अलग वीकर सेक्शंस के लिए, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, लोकल लेवल पर ये सिस्टम ऑफ रिजर्वेशन को अब इम्प्लीमेंट कर दिया गया। एंड अदर वीकर सेक्शन में जैसे कि ओबीसी एंड विमेन, इनके लिए भी सीट्स को रिजर्व किया गया। तो अगर हम रूरल एरियाज की बात करें तो पंचायत के इलेक्शन होते हैं, अर्बन एरियाज की बात करें तो म्युनिसिपालिटीज एंड कॉरपोरेशंस के इलेक्शन होते हैं, राइट। सो जो ये लोकल बॉडीज हैं, rural and urban local bodies, इनमें भी सीट्स को रिजर्व किया गया ओबीसी के लिए, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। अच्छा, एक चीज ध्यान रखना, जो ये सीट्स रिजर्व होती हैं ये स्टेट टू स्टेट वेरी करती हैं, क्योंकि एक स्टेट दूसरे स्टेट से बड़ा है, राइट। तो इसीलिए क्या होता है कि जो रिजर्व सीट्स होती हैं वो भी वेरी करती हैं। तो आप ध्यान रखेंगे कि एक स्टेट में जितनी सीट्स रिजर्व हैं, जरूरी नहीं कि दूसरी स्टेट्स में भी उतनी ही सीट्स, अ, जो वीकर सेक्शन है उनके लिए रिजर्व हो। तो स्टेट टू स्टेट ये वेरी करता है प्रपोर्शन। सिमिलरली अगर विमेन की बात करें तो विमेन के लिए भी urban local bodies and rural areas में भी, अ, इनके लिए सीट्स को रिजर्व किया गया। तो one third of the seats जो है वो रिजर्व की गई विमेन के लिए। कितनी seats? One third of the seats. तो हमने क्या देखा, SC, ST, OBC and women, इनके लिए सीट्स को रिजर्व किया गया है। ओके, कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाता है कि विमेन के लिए कितनी सीट्स रिजर्व है, one third of the seats, ठीक है। अब हम बात करेंगे वोटर्स लिस्ट के बारे में। ये पैराग्राफ काफी इंपॉर्टेंट है। यहां से डायरेक्ट ये क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई इलेक्टोरल रोल क्या होता है या वोटर लिस्ट क्या होता है।
तो उसका आंसर ये है कि once the constituencies are decided, कि अगर एक बार कॉन्स्टिट्यूएंसी डिसाइड हो जाती है तो अगला स्टेप ये होता है कि इस चीज की लिस्ट बनाई जाती है, कौन वोट दे सकता है एंड कौन वोट नहीं दे सकता। एंड ये जो डिसीजन है, कौन सा डिसीजन कि भाई कौन वोट दे सकता है कौन वोट नहीं दे सकता, इसका डिसीजन हम किसी पर ऐसे ही लास्ट डे के लिए नहीं छोड़ सकते, बल्कि इसकी ना इलेक्शन से पहले प्रॉपर लिस्ट बनाई जाती है। तो डेमोक्रेटिक इलेक्शन में होता यह है कि जो भी कैंडिडेट्स, मतलब जो भी हम वोटर्स एलिजिबल हैं वोट देने के लिए, उनकी लिस्ट प्रिपेयर की जाती है इलेक्शन से बहुत टाइम पहले। तो इलेक्शन से बहुत टाइम पहले लिस्ट प्रिपेयर करके उन लोगों को लिस्ट दे दी जाती है कि अब आप एलिजिबल हैं वोट देने के लिए। तो इसी को क्या कहा जाता है, इलेक्टोरल रोल, या it is commonly known as voters list. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, ध्यान रखना। हमने इसी चैप्टर में डेमोक्रेटिक इलेक्शंस की कुछ कंडीशन पढ़ी थी, जिसमें हमने फर्स्ट कंडीशन ये देखी थी that everyone should get equal opportunity to choose representatives, कि सभी लोगों के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनने की। किसी भी लोगों के बीच में, किसी भी ग्रुप के बीच में या कम्युनिटी के बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। Earlier we read about the principle of universal adult franchise. अच्छा, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज को तो आप क्लास सिक्स से पढ़ते आ रहे हो, है ना, तो इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। इसका मतलब ये है कि भाई हर एक इंसान को एक वोट देने का अधिकार है जो जिसकी उम्र 18 से अबव है। हर एक अडल्ट को वोट देने का अधिकार है एंड हर एक अडल्ट के एक वोट की इक्वल वैल्यू है। Okay, no one should be denied the right to vote without a good reason. देखो, वैसे तो हम किसी को वोट देने के अधिकार से वंचित नहीं कर सकते, लेकिन अगर कोई वैलिड रीजन है तो उससे उसके वोट के अधिकार छीने जा सकते हैं। उसके बारे में भी हम यहाँ पढ़ेंगे, don't worry. Different citizen differ from one another in many ways. अब नागरिक जो है वो एक दूसरे से अलग-अलग है, कुछ बहुत अमीर हैं, कुछ बहुत गरीब हैं, कुछ ज्यादा ही पढ़े लिखे हैं तो कुछ कम पढ़े लिखे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत काइंड हैं, बहुत कंपैशनेट हैं, एंड कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल काइंड नहीं हैं। But all of them are human beings with their own needs and views. अब चाहे कोई इंसान कम पढ़ा लिखा हो, ज्यादा पढ़ा लिखा हो, कोई कम एग्रेसिव हो, ज्यादा एग्रेसिव हो, कोई बहुत गरीब हो, कोई बहुत अमीर हो, या कोई बहुत दयालु हो या बिल्कुल भी दयालु ना हो, लेकिन है तो आखिर वे इंसान है, तो उनकी अपनी भी नीड्स एंड अपने उनके व्यू पॉइंट। तो इसीलिए हम सभी को जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी देते हैं वोट देने का, एंड किसी भी इंसान से ये जो अपॉर्चुनिटी है वो छीनी नहीं जा सकती।
अनटिल अनलेस कुछ वैलिड रीजन हो। जैसे कि अगर सपोज करो किसी इंसान ने बहुत ही घिनौना काम कर दिया, मतलब एक ऐसा क्राइम कर दिया जो बहुत ही हीनियस क्राइम है, तो उससे उसके वोट का अधिकार छीना जा सकता है। लेकिन जरूरी नहीं है छीना ही जाएगा, छीना जा सकता है, ऐसी कुछ कंडीशन भी होती हैं। सो, हमारे देश में हर नागरिक को वोट देने का अधिकार है जिसकी उम्र 18 या 18 से अबव है। तो हर नागरिक वोट देगा, हर नागरिक को वोट देने का अधिकार है, उसके एक वोट की इक्वल वैल्यू है regardless of their caste, religion and gender. तो चाहे आप किसी कास्ट, रिलीजन, जेंडर से बिलोंग करते हैं, आप सभी को वोट देने का अधिकार है। But there are some various conditions जहां पर कुछ लोगों के वोट के अधिकार छीन लिए जाते हैं, जैसे कि some criminals and person with unsound mind. Okay, आगे है ये थोड़ा सा। हम्म तो जो क्रिमिनल्स हैं एंड अनसाउंड माइंड पीपल हैं, मतलब जो डिसीजन नहीं ले सकते, उन लोगों को हम अनसाउंड माइंड पीपल कहेंगे। एंड जो क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने बहुत हीनियस क्राइम किया है, तो उनसे हम उनके वोट देने का अधिकार उनसे छीन सकते हैं। बट ऐसा बहुत ही रेयर सिचुएशन में होता है, बहुत ही कम सिचुएशन में ऐसा होता है कि किसी के वोट छीने जाते हों। It is the responsibility of government to get the names of all the eligible voters put on the voters list. तो देखो, हर एक एलिजिबल वोटर जिनको वोट देने का अधिकार है उनका नाम वोटर्स लिस्ट में होता ही होता है। तो वोटर्स लिस्ट में जो ये नाम डाला जाता है हर एक एलिजिबल वोटर्स का, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की होती है। तो सरकार का काम एक तो ये है कि हर एक एलिजिबल वोटर जिसको वोट देने का अधिकार है उसका नाम वोटर लिस्ट में होना ही होना चाहिए। इसके अलावा गवर्नमेंट की एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ बनती है कि भाई उनको ये वोटर लिस्ट जो है वो टाइम टू टाइम अपडेट करनी पड़ती है, टाइम टू टाइम रिवाइज करनी पड़ती है। तो इसके पीछे कुछ रीजन भी है। तो रीजन क्या है कि ये वोटर लिस्ट को बार-बार अपडेट क्यों किया जाता है, इसके पीछे रीजन क्या है? देखो, पहला रीजन तो ये है कि अगर कोई इंसान अब 18 साल का हो गया है, जिसका नाम पहले जिसका नाम पहले वोटर लिस्ट में नहीं था जब वो 16-17 साल का था, लेकिन जब वो 18 साल का होगा तो उसका नाम वोटर लिस्ट में डाला जाएगा। तो इसीलिए वोटर लिस्ट को टाइम टू टाइम अपडेट किया जाता है कि जो पर्सन जो वोटिंग एज को अटेन कर लेंगे उनका नाम वोटर लिस्ट में आएगा। नेक्स्ट है कि कुछ लोगों का नाम वोटर लिस्ट से हटाया भी जाता है, जैसे कि अगर कोई अपनी जगह अपना प्लेस छोड़कर चला गया तो उनका नाम हटा दिया जाता है वोटर्स लिस्ट से। या फिर जो डेड पर्सन है, मतलब जिनकी मृत्यु हो चुकी है, जिनकी डेथ हो चुकी है, उनका नाम भी डिलीट कर दिया जाता है वोटर्स लिस्ट से।
अब क्वेश्चन ये आता है कि ये वोटर लिस्ट को कब रिवाइज किया जाता है? तो इसका कंप्लीट रिवीजन होता है एवरी फाइव इयर्स, हर पांच साल में इसका एक कंप्लीट रिवीजन होता है वोटर लिस्ट का। तो नए कैंडिडेट का नाम ऐड कर दिया जाता है, वो वोटर जिन्होंने अभी वोटिंग एज अटेन कर ली। इसके अलावा उनका नाम डिलीट कर दिया जाता है, या तो जिनकी डेथ हो चुकी है या जिन्होंने अपना प्लेस छोड़ दिया है। तो इसीलिए time to time voters list को अपडेट किया जाता है। This is done to ensure that it remains up to date. तो इसीलिए बार बार रिवाइज किया जाता है ताकि अप टू डेट रहे, ठीक है, मतलब कोई भी इंसान वंचित ना रहे वोट देने के लिए। So in the last few years, new system of election photo identity card has been introduced. देखो, हमारे इलेक्शन को और ज्यादा ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया, एपिक इंट्रोड्यूस किया। एपिक का मतलब है इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड। तो फोटो आपकी होगी, ठीक है, एंड आइडेंटिटी कार्ड आपका होगा, मतलब आपका वो पहचान पत्र होगा जिसमें आपकी फोटो, एज वगैरह लिखी होगी। तो जब आप वो, वो मतलब वोट देने जाएं तो हर एक पर्सन जो है वो इस वोटर कार्ड को दिखा सकता है, ठीक है। So the government has tried to give this card to every person on voter list. तो हर एक वो वोटर जो एलिजिबल है उन सभी को एपिक दिया गया है, मतलब एक वोटर कार्ड दिया गया है। So voters are required to carry this card when they go out for the vote. तो हर एक वोटर जो है वो ये अपना आइडेंटिटी कार्ड लेकर जा सकते हैं एंड वोट देकर आ सकते हैं। इसके अलावा एक चीज ध्यान रखना, देखो आइडेंटिटी कार्ड ले जाना तो बहुत मैंडेटरी है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है कि आप सिर्फ यही कार्ड लेकर जाओगे, ठीक है, आप अदर कार्ड भी लेकर जा सकते हो। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि भाई आइडेंटिटी कार्ड की जरूरत क्यों है? तो आइडेंटिटी कार्ड की जरूरत इसलिए है so that no one can vote for someone else, ताकि ये पता लगाया जाए कि वोट देने के लिए आप ही आए हो, आपकी जगह कोई और नहीं आया, ठीक है। तो ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के लिए ये वोटर कार्ड दिए जाते हैं। But the card is not yet compulsory for voting. लेकिन ध्यान रखना, आपकी मर्जी है, आप ये एपिक लेकर जा सकते हो वोट देने के लिए या नहीं जा सकते, आपकी मर्जी है, ये कंपलसरी नहीं है। इसके अलावा ये कंपलसरी जरूर है कि आपको आइडेंटिटी कार्ड जरूर लेकर जाना है, मतलब अदर आइडेंटिटी प्रूफ जरूर लेकर जाने हैं, जैसे कि आप राशन कार्ड लेकर जा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस लेकर जा सकते हो, क्योंकि राशन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस ये भी आपकी आइडेंटिटी का एक पहचान है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ ये ध्यान रखना है कि हमारी गवर्नमेंट ने इलेक्शंस को और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए एंड जालसाजी से बचाने के लिए एक आइडेंटिटी कार्ड हर एक वोटर को प्रोवाइड किया। लेकिन ये जो आइडेंटिटी कार्ड है ये कंपलसरी नहीं है, आप इसकी जगह अपना राशन कार्ड, अपना ड्राइविंग लाइसेंस भी लेकर जा सकते हो। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि जब वोट देने जाते हो तो आपका एक ना एक तो भाई आइडेंटिटी होनी ही चाहिए, आइडेंटिटी प्रूफ तो होना ही होना चाहिए। एंड ये इसलिए होना चाहिए ताकि ये पता लगाया जा सके कि भाई वोट देने आप ही आए हो, ना कि आपकी जगह कोई और आया है। ठीक है, ये जो नेक्स्ट टॉपिक है नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट्स, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning With Pace. तो अभी हम लोग बात करेंगे नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट्स के बारे में, जिसमें हम ये जानेंगे कि भाई कौन उम्मीदवार इलेक्शन लड़ सकता है। तो हमने ये देख लिया कि भाई डेमोक्रेटिक इलेक्शंस में लोगों के पास रियल चॉइसेस होनी चाहिए, वास्तविक चॉइस होनी चाहिए। दैट मीन्स कि उनके ऊपर किसी भी तरीके के रेस्ट्रिक्शन नहीं होने चाहिए। ठीक है, अगर कोई उम्मीदवार बनकर इलेक्शन लड़ना चाहता है तो उसके ऊपर किसी भी तरीके का रेस्ट्रिक्शन नहीं होगा। एंड यही चीज हमारे सिस्टम में प्रोवाइड की जाती है। क्या प्रोवाइड किया जाता है? Free and fair electoral competition. Okay, anyone who can be a voter can also become a candidate in election. तो जो वोटर होगा, जो मतदान देने वाला मतदाता होगा, बेसिकली जो वोटर होगा वो कैंडिडेट भी बन सकता है इलेक्शंस में। दैट मींस वोट देने वाला इलेक्शन के लिए लड़ भी सकता है। The only difference is that in order to be a candidate the minimum age is 25 years old while it is only 18 years old for being a voter. देखो यहां पर क्या कहा गया है कि जो वोटर होता है ना, वो इलेक्शन में बतौर कैंडिडेट इलेक्शन लड़ भी सकता है। कैंडिडेट्स, एक सेकेंड, ठीक है। एंड इसके अलावा, इसके अलावा जो एज होती है, मिनिमम एज, वो वोटर की एज होती है 18 एंड कैंडिडेट्स की होती है 25। तो ये जो क्राइटेरिया है, ये क्राइटेरिया फिल होना चाहिए कि एक वोटर की एज 18 से अबव या 18 होनी चाहिए एंड एक कैंडिडेट की एज मिनिमम, मिनिमम इलेक्शन लड़ने के लिए 25 तो होनी ही होनी चाहिए। There are some other restrictions on criminals. इसके अलावा एक चीज ध्यान रखना, क्रिमिनल्स पर अगर किसी ने बहुत ही हीनियस क्राइम करे हैं, देखो हीनियस क्राइम का मतलब होता है बहुत ही ऐसे घृणा वाले काम कर दिए हैं जिसने, बहुत ही ब्रूटल थिंग जिसने की है, ब्रूटल क्राइम जिसने किया है, उन पर रेस्ट्रिक्शन लग जाते हैं। जैसे कि उनको या तो, अ, इलेक्शन लड़ने की आज़ादी नहीं है, या फिर ऐसे क्रिमिनल्स को वोट देने का अधिकार नहीं होता। लेकिन ऐसा बहुत ही एक्सट्रीम केसेस में होता है एंड काफ़ी रेयर होता है।
Political parties nominate their candidate who get the party symbol and support. अब देखो, अगर कोई इलेक्शन के लिए कैंडिडेट खड़ा होता है तो वो किस तरीके से लड़ता है? तो जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है ना, वो अपने कैंडिडेट को नॉमिनेट करती है। जैसे कि बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, ये सब क्या करते हैं, हर अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से अपने कैंडिडेट को खड़ा करते हैं एंड उनको अपना पार्टी का सिंबल देते हैं। जैसे कि बीजेपी का अलग सिंबल है, इसके अलावा आम आदमी पार्टी का अलग सिंबल है, इसके अलावा कांग्रेस पार्टी का अलग सिंबल है। तो ये जो सिंबल है ना, ये रिस्पेक्टिव पार्टीज को रिप्रेजेंट करता है एंड नॉट ओनली उनको रिप्रेजेंट करना बल्कि उस पार्टी की आइडियोलॉजी को भी रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो ये जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, जब ये अपने कैंडिडेट को नॉमिनेट करते हैं तो उन कैंडिडेट्स को उस पार्टी का सिंबल मिल जाता है, उस पार्टी का सपोर्ट मिल जाता है। तो ये कहीं ना कहीं एक ऑफिशियल चीज हो जाती है कि हाँ भाई, ये कैंडिडेट हमने अपनी तरफ से खड़ा किया है। Okay, now parties nomination is often called party ticket and इसी पार्टी नॉमिनेशन को पार्टी टिकट कहा जाता है। टिकट का मतलब है कि भाई हाँ, हमने ये ऑफिशियल कर दिया, इस कैंडिडेट के पास हमारी टिकट है, हमारा सपोर्ट है, हमारा सिंबल है एंड ये कैंडिडेट हमारा है, हमारी तरफ से लड़ेगा। तो इसे कहा जाता है पार्टी टिकट। ओके, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना। Every person who wishes to contest an election has to fill a nomination form. हर एक वो व्यक्ति अगर वो इलेक्शन के लिए खड़े होना चाहता है, चुनाव में लड़ना चाहता है, तो उनको ना कुछ बेसिक चीजें फुलफिल करनी पड़ती हैं। जैसे कि उनको नॉमिनेशन फॉर्म फिल करना पड़ता है। इसके अलावा they have to deposit a security amount to the election commission. तो जो चुनाव के लिए लड़ेगा उनको इलेक्शन कमीशन को कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट भी देना होता है। Okay, Recently, a new system of declaration has been introduced on direction from Supreme Court. अब इलेक्शन में जो उम्मीदवार खड़े होते हैं, जो चुनाव लड़ते हैं, उनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक नया डिक्लेरेशन दिया। तो इस डिक्लेरेशन में क्या कहा गया, आइए उनको जानते हैं। तो सबसे पहले ये कहा गया that serious criminal cases pending against the candidate. That means कि जो उम्मीदवार चुनाव में लड़ रहे हैं उनको फॉर्म में ये बताना पड़ेगा कि भाई क्या उनके खिलाफ कोई सीरियस क्रिमिनल केस चल रहा है या कोई सीरियस क्रिमिनल केस पेंडिंग में है। अगर है तो उनको वो सारी बातें लिखनी होंगी नॉमिनेशन में। सेकंड कंडीशन ये होती है कि हर एक कैंडिडेट को अपनी खुद की एंड अपनी फैमिली के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को डिटेल में बताना होता है कि भाई उनके पास कितनी धन संपत्ति है, उनके फैमिली के पास कितनी धन एंड संपत्ति है, ये सारी चीजें बतानी होती है। एंड ये दो बार करना होता है, एक तो तब जब वो इलेक्शन के लिए खड़े हो रहे हो एंड दूसरा तब अगर वो जीत जाते हैं और जीतने के बाद जब उनका टेन्योर खत्म होता है तब उनको फिर बताना पड़ता है कि हमारे पास अब इतने एसेट्स हैं। ठीक है, इसके अलावा हर एक कैंडिडेट को अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को भी फिल करना पड़ता है। अब जितनी भी ये इंफॉर्मेशन कैंडिडेट के द्वारा भरी जाती है, इनको फिर पब्लिक कर दिया जाता है, सार्वजनिक कर दिया जाता है, ताकि हम लोग भी देख सकें कि जो उम्मीदवार लड़ रहे हैं चुनाव, उनका बैकग्राउंड क्या है। ओके, सो इससे होता यह है कि इन इंफॉर्मेशन को इसलिए पब्लिक किया जाता है because it gives us an opportunity. हम वोटर्स को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, हमें ये पता चल जाता है कि हम क्या डिसीजन लें, किस बेसिस पर डिसीजन लें एंड कैंडिडेट्स के क्या बैकग्राउंड हैं। ठीक है, यहां पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात हुई है। Why is there no educational qualification for holding such an important position when some kind of educational qualification is needed for any other job in the country? देखो, आपने ये देखा होगा कि भाई राजनेताओं की अगर हम बात करें तो पॉलिटिक्स में ये होता है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की लिमिट नहीं होती। ठीक है, एंड आपने ये देखा होगा कि भाई अगर हम अलग जॉब्स की बात करें, आप किसी कॉर्पोरेट जॉब में जाओ, टीचर बनो, आप किसी भी जॉब में जाओ, वहां पर आपको एक मिनिमम क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया पूरा करना पड़ता है। लेकिन ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया पॉलिटिक्स में क्यों नहीं होता, आइए इस चीज के बारे में अभी हम बात करेंगे। देखो, वैसे अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो हर एक जॉब में, हर एक एरिया में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रेलेवेंट नहीं है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल यहां दिया गया है इंडियन क्रिकेट टीम का। तो देखो, अगर हम इंडियन क्रिकेट टीम की बात करें तो एक क्रिकेटर के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि भाई वो क्रिकेट कितने अच्छे से खेलता है, है ना। तो उसी तरीके से अगर एमएलए, एमपी की बात करें तो उनके लिए भी क्वालिफिकेशन से ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि उनके अंदर इंटरपर्सनल स्किल्स कितनी अच्छी हैं। तो देखो, इंटरपर्सनल स्किल्स का मतलब होता है कि आप दूसरे व्यक्ति को कितना अच्छा समझते हो, दूसरों के दुख दर्द को कितना अच्छा समझते हो, या कितने अच्छे से समझकर उस पर काम करते हो। सो एमएलए, एमपी बनने के लिए क्या चीज मेन होती है? ये मेन होता है कि भाई लोगों के कंसर्न को समझना, लोगों की प्रॉब्लम को समझना, उनको रिप्रेजेंट करना, उनकी भलाई के लिए काम करना, राइट। सो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से ज्यादा एमएलए, एमपी इनके लिए ना मेन ये होता है कि ये लोगों को कितना समझते हैं, उनकी प्रॉब्लम को कितना समझते हैं, देश के मुद्दों को कितना समझते हैं, समाज के लिए ये किस तरीके से काम करना चाहते हैं। एंड इसके अलावा जो एमएलएज हैं, एमपीज हैं, मतलब जितने भी गवर्नमेंट में रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इनको फिर एग्जामिन किया जाता है हम एग्जामिनर के द्वारा। तो एग्जामिनर कौन है? वोटर्स। तो हर पांच साल के बाद वोट होते हैं, काम पसंद आया तो ठीक है, नहीं पसंद आया तो दूसरी पार्टी।
अब अगर सपोज करो एजुकेशन को हम इसमें रेलेवेंट भी बना देते हैं, हम ये भी कहते हैं कि भाई चलो एजुकेशन होनी चाहिए, बट फिर भी ये चीज हमें जनता पर ही छोड़नी चाहिए कि उन्होंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को कितनी इंपॉर्टेंस देनी है। In our country, putting an educational qualification would go against the spirit of democracy for yet another reason. चलो हम ये मान लेते हैं कि भाई कैंडिडेट्स को इलेक्शन में खड़े होने के लिए एक मिनिमम क्वालिफिकेशन का दायरा पूरा करना होगा, लेकिन इसका नुकसान हमारे ही लोगों को होगा, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द सिटीजन्स के पास इलेक्शन में चुनाव लड़ने का राइट खत्म हो जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर ये कंपलसरी कर दिया जाए कि जितने भी कैंडिडेट हैं जो चुनाव में लड़ेंगे उनके पास ग्रेजुएट डिग्री होना कंपलसरी है, मतलब सभी कैंडिडेट के पास ग्रेजुएट डिग्री होगी ही होगी, चाहे बीए हो, चाहे बीकॉम हो, चाहे बीएससी हो। तो इससे होगा ये, अगर हमने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को पॉलिटिक्स में कंपलसरी कर दिया तो 90% सिटीजन्स के हाथ से ये राइट्स चले जाएँगे, ठीक है, एंड वो चुनाव में नहीं खड़े हो पाएँगे। तो इसके पीछे रीज़न क्या है? देखो इसके पीछे रीज़न ये है, अगर हम ओल्ड टाइम की बात करें तो क्या होता था, पहले कुछ लोगों को ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिली थी एजुकेशन की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है ना कि जिसके पास एजुकेशन नहीं है उसके पास इंटरपर्सनल स्किल्स नहीं है। ये भी तो हो सकता है जो जितना पढ़ा लिखा हो क्या पता उसके पास उतने अच्छे इंटरपर्सनल स्किल्स ना हो। सो, कहने का मतलब है कि कुछ लोगों के पास जो है एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी नहीं रही। तो अगर हम, अगर हम पॉलिटिक्स में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को कंपलसरी कर देंगे तो वो लोग इलेक्शन में खड़े होने से वंचित हो जाएँगे जिनको कभी एजुकेशन नहीं मिली, ठीक है। अब जिनको कभी एजुकेशन नहीं मिली या एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी नहीं मिली तो इसमें उनकी गलती थोड़ी ना है, तो हम उनसे ये राइट भी नहीं छीन सकते ना पॉलिटिक्स वाला। तो वही बात है। इसके अलावा एक चीज ध्यान रखना, रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए मेन ये है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि वो लोगों को कितना समझते हैं, उनके अंदर एम्पैथाइज की भावना कितनी है, ठीक है, कोऑपरेशन की भावना कितनी है, या फिर ये कह लो कि इंटरपर्सनल स्किल्स कितनी अच्छी है। तो अगर जिनके पास ये अच्छी स्किल्स होगी वही एक अच्छा नेता बन सकते हैं। एंड not, not only नेता, बल्कि मैं ये कहूँगी कि जो एनजीओ में काम करते हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता होते हैं, उनके पास ना इंटरपर्सनल स्किल्स होनी बहुत ज़रूरी है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से ज़्यादा इंटरपर्सनल स्किल्स मायने रखती है, ठीक है। अब देखो इस तरीके से जो है ये फॉर्म फिल किया जाता है। तो अब ये आगे वाला पार्ट है इलेक्शन कैंपेन के बारे में, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video.
Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग बात करेंगे इलेक्शन कैंपेन के बारे में। देखो, इलेक्शन में जो जो कैंडिडेट्स चुनाव लड़ेंगे उनकी ना एक लिस्ट प्रिपेयर कर ली जाती है। लिस्ट प्रिपेयर करने के बाद हर एक पार्टी के जो कैंडिडेट होते हैं उनको इलेक्शन कैंपेन करने पड़ते हैं। तो इस इलेक्शन कैंपेन में ये जो कैंडिडेट होते हैं ये लोगों के साथ जुड़ते हैं, लोगों को बताते हैं कि इनकी जब सरकार बनेगी तो किस तरीके के प्रोग्राम एंड पॉलिसीज को ये इंट्रोड्यूस करेंगे। फिर लोगों पर डिपेंड करता है कि भाई ये किसको चुनना चाहते हैं, तो लोग वोट देकर चुनते हैं। ठीक है, तो, तो चलिए अब इसी चीज को ना थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। The main purpose of election is to give people a chance to choose the representative, the government and the policies they prefer. तो इलेक्शंस के थ्रू हम लोगों के पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं, हम किन की सरकार बनवाना चाहते हैं हम उस पार्टी को चुनते हैं, एंड जिनकी हमें पॉलिसीज पसंद आती है हम उनको वोट देते हैं, right. Therefore it is necessary to have free and open discussion about who is a better representative. तो इसीलिए इस बारे में फ्री मतलब बिल्कुल स्वतंत्र होकर एंड ओपन तरीके से विचार विमर्श एंड डिस्कशन होना चाहिए कि कौन अच्छा रिप्रेजेंटेटिव है एंड कौन ऐसी पार्टी है जो एक बहुत ही बेहतरीन तरीके की सरकार बनाएगी एंड किस पार्टी की पॉलिसी अच्छी है। यही सब चीजें हमें इलेक्शन कैंपेन में पता चलती हैं, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन में सभी पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं जब वो जनता के साथ जुड़ते हैं तो अपनी, अ, जो, अ, पार्टी होती है उसकी आइडियोलॉजी बताते हैं, प्रोग्राम बताते हैं, पॉलिसी बताते हैं एंड कुछ प्रोमिसेस करते हैं। तो फिर जनता को समझ में आता है कि भाई किसकी पॉलिसी सबसे अच्छी है, तो जिसकी पॉलिसी उनको अच्छी लगती है वो उन्हीं को जिता देते हैं, है ना। तो डिपेंड करता है जनता पर। In our country such campaign take place for 2 week period between the announcement of the final list of candidate and the date of polling. तो देखो हमारे देश में जो ये इलेक्शन कैंपेन होते हैं कि किस टाइम पीरियड के लिए होते हैं, 2 वीक के लिए, 2 हफ्तों के लिए, ठीक है। शुरू कब होते हैं? जब ना फाइनल लिस्ट बन जाती है कैंडिडेट्स की, भाई कौन-कौन उम्मीदवार इलेक्शन में लड़ेंगे, जब उनकी एक फाइनल लिस्ट तैयार हो जाती है तब से लेकर जब इलेक्शन में वोटिंग का टाइम आता है, डेट ऑफ पोलिंग का टाइम आता है, तब तक ये इलेक्शन कैंपेन चलते रहते हैं। लगभग 2 हफ्ते तक ये इलेक्शन कैंपेन चलते हैं।
And during this period the candidate contact their voters. तो जो कैंडिडेट्स होते हैं वो आम जनता के साथ, जो वोट देने वाले लोग हैं उनको हम वोटर्स कहते हैं, तो उनके साथ वो जुड़ते हैं, कॉन्टैक्ट बनाते हैं। इसके अलावा जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो इलेक्शन मीटिंग्स को एड्रेस करते हैं। इसके अलावा जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मतलब जिन जिन के उम्मीदवार चुनाव में खड़े हो रखे हैं, तो अब वो पॉलिटिकल पार्टी अपने कैंडिडेट को सपोर्ट करते हुए घूमती है। ठीक है, तो मतलब पूरा प्रोपेगेंडा ये चलता रहता है। इसके अलावा हम न्यूज़पेपर में, टेलीविजन में भी यही न्यूज़ देखते हैं। हर जगह सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की स्टोरी, इलेक्शन के बारे में डिबेट हो रही होती है न्यूज़पेपर में भी, टेलीविजन में भी। बट ये इलेक्शन कैंपेन हम ये तो मान के चलते हैं कि दो हफ्तों के लिए होते हैं, लेकिन एग्जैक्टली दो हफ्ते नहीं होते, क्योंकि प्रिपरेशन जो होती है वो दो हफ्तों से पहले ही शुरू हो जाती है। ठीक है, तो इलेक्शन कैंपेन की जो प्रिपरेशन है वो लगभग एक डेढ़ महीना पहले शुरू हो जाती है। आगे हमें ये बताया गया है कि पॉलिटिकल पार्टीज ना इलेक्शन कैंपेन में किस तरीके के मुद्दों पर बात करती है, किस तरीके के हथकंडे अपनाती है ताकि वो लोगों का अट्रैक्शन अपनी तरफ ड्रॉ कर सके। तो देखो, इलेक्शन कैंपेन में पॉलिटिकल पार्टी ना बहुत सारी टैक्टिक्स को अपनाती है। तो सबसे पहले पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, वो बड़े-बड़े मुद्दों पर बात करती है एंड उन मुद्दों पर बात करती है जो मुद्दे आम जनता की नजरों में बहुत बड़े होते हैं। तो इससे होता यह है कि उनको आम जनता का एक तरीके से अट्रैक्शन मिल जाता है एंड आम जनता के बीच में पॉलिटिकल पार्टीज बड़े इशू के बारे में बात करके पॉपुलर हो जाती है एंड इससे उनको वोट मिल जाते हैं। इसके अलावा ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये तरह-तरह के स्लोगन्स भी यूज करते हैं। उन्हीं स्लोगन्स के बारे में अभी हम बात करेंगे। The Congress party led by Indira Gandhi gave the slogan of Garibi Hatao Remove Poverty in the Lok Sabha election of 1971. तो 1971 में जब लोकसभा के इलेक्शन हुए थे, लोकसभा के इलेक्शन सेंट्रल लेवल पे होते हैं, ठीक है, तो जब लोकसभा के इलेक्शन हुए 1971 में, तो कांग्रेस पार्टी को उस टाइम पर लीड कर रही थी इंदिरा गांधी। तो इन्होंने एक नारा दिया था, गरीबी हटाओ, मतलब रिमूव पॉवर्टी। तो पॉवर्टी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, तो कांग्रेस ने इस टाइम पर पॉवर्टी पर बात करके लोगों का ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट किया था। सो, इस तरीके से ऐसे कुछ स्लोगन्स के बारे में बात की जाती है जो स्लोगन्स लोगों को बहुत पसंद आए, right. The party promise to reorient all the policies of the government to remove poverty from the country. इसके अलावा इंदिरा गांधी की जो ये पार्टी थी कांग्रेस पार्टी, इन्होंने 1971 में इस स्लोगन के साथ-साथ ये कहा कि ये देश से पॉवर्टी को, गरीबी को मिटाने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे एंड अगर इनकी सरकार जीतेगी तो ये ऐसी पॉलिसी लेकर आएंगे कि हमारे देश में गरीबी बिल्कुल खत्म हो जाएगी, इरेडिकेट हो जाएगी। नेक्स्ट स्लोगन है सेव डेमोक्रेसी।
It was the slogan given by Janata Party under the leadership of Jayaprakash Narayan. तो एक पार्टी है जनता पार्टी जिसको लीड कर रहे थे जयप्रकाश नारायण। इन्होंने स्लोगन दिया सेव डेमोक्रेसी। अब ये जो स्लोगन इन्होंने दिया था, कब दिया था? जब 1977 में सेंट्रल लेवल पर लोकसभा के इलेक्शन हो रहे थे। सो जयप्रकाश नारायण की पार्टी ने क्या प्रॉमिस किया? इन्होंने प्रॉमिस किया to undo the excess committed during emergency and restore civil liberty. देखो, इसको समझने से पहले आपको इंदिरा गांधी का टाइम पीरियड समझना होगा। इंदिरा गांधी ने अपने टाइम पीरियड में इमरजेंसी इंपोज कर दी थी पूरे भारत पे। इमरजेंसी को इंपोज किया तो लोगों के सिविल राइट्स उनसे छीन लिए गए थे। तो इसी चीज का, इसी चीज का मुद्दा किसने बनाया? जयप्रकाश नारायण ने बनाया। एंड ये कौन सी पार्टी को लीड कर रहे थे? जनता पार्टी को लीड कर रहे थे। तो इन्होंने स्लोगन दिया सेव डेमोक्रेसी। तो इन्होंने कहा कि भाई डेमोक्रेसी को सेव करने की जरूरत है। एंड इन्होंने ये कहा कि अगर मेरी पार्टी जीतती है, मैं अगर गवर्नमेंट बनाता हूं तो इमरजेंसी में जो इंदिरा गांधी ने आप लोगों के साथ एक्सेस किया था ना, उसको हम बिल्कुल अंडू कर देंगे। एंड जो सिविल लिबर्टी आपसे छीनी गई थी उसको हम रीस्टोर कर देंगे। That means कि लोगों के पास आप लोगों की जो सिविल राइट है, जो सिविल लिबर्टी है, वो आप लोगों के पास वापस आ जाएंगी। तो अभी एक्चुअली दिवाली का टाइम चल रहा है और आसपास जो है क्रैकर्स, अ, जो है लोग बर्न कर रहे हैं, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा अगर थोड़ा बहुत आगे पीछे से नॉइज़ आ रहा है तो, क्योंकि अब आप लोगों के एग्जाम्स हैं और मुझे ये सिलेबस कवर, लाइक ये चैप्टर मुझे कराना ही था, ठीक है ना। The Left Front used the slogan of land to the tiller in the West Bengal Assembly election held in 1977. So 1977 में वेस्ट बंगाल की जो लेफ्ट फ्रंट पार्टी थी उन्होंने स्लोगन दिया land to the tiller. Tiller का मतलब होता है फार्मर। तो उन्होंने यहां पर बात की कि भाई हम सभी किसानों को उनकी जमीन दिलाएंगे, आप लोगों के साथ एक्सप्लॉइटेशन नहीं होने देंगे। सो आप यहां पर देख रहे हो कि सब लोग ना बड़े-बड़े इशू का मुद्दा बनाकर लोगों के सामने रखते हैं एंड ये ऐसा इसलिए करते हैं ताकि लोगों का ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट किया जा सके एंड इलेक्शन में जीता जा सके। अब बात करते हैं एनटी रामा राव के बारे में, जो तेलुगु देशम पार्टी के लीडर थे एंड ये आंध्र प्रदेश में असेंबली इलेक्शंस को लड़ रहे थे। मतलब स्टेट लेवल पे जो इलेक्शंस होते हैं उस इलेक्शन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था 1983 में। तो इन्होंने अपनी पार्टी को जिताने के लिए कौन से बड़े कंसर्न पर बात की? इन्होंने कहा कि जो तेलुगु पीपल है, मतलब तमिलनाडु जो के जो लोग हैं रहने वाले, जो हैबिटेंट हैं, हम उनके सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो protect the self respect of the Telugus. तो अब आपने यहां पर क्या देखा कि अगर हम इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड की बात करें तो इन्होंने गरीबी पर बात की। फिर अगर हम जनता पार्टी के बारे में बात करें तो जयप्रकाश नारायण ने डेमोक्रेसी को बचाने की बात की। फिर हम वेस्ट बंगाल में देखें तो लेफ्ट फ्रंट में हमने देखा कि भाई फार्मर्स के बारे में बात की गई। फिर अगर हम आंध्र प्रदेश में देखें तो एन टी रामा राव जो कि तेलुगु देशम पार्टी के लीडर थे, उन्होंने ये स्लोगन दिया कि हमें तेलुगुज के सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करना है, तेलुगु पीपल की डिग्निटी को प्रोटेक्ट करना है। तो आप यहाँ पर क्या समझे कि अलग-अलग पार्टी इलेक्शन कैंपेन में बड़े-बड़े मुद्दों पर बात करती है एंड लोगों का ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, ठीक है, एंड इस तरीके से ये प्रोपेगेंडा करते हैं। एक डेमोक्रेटिक देश में सबसे अच्छा यही है कि सभी पॉलिटिकल पार्टीज एंड कैंडिडेट्स को एकदम फ्री छोड़ दिया जाए कि वो अपनी मर्जी से इलेक्शंस को कंडक्ट कर सकते हैं। बट समटाइम्स ऐसा होता है कि थोड़ा बहुत इंटरफेयर करना पड़ता है। देखो, डेमोक्रेटिक कंट्री में इलेक्शन कैंपेन के टाइम पर सभी पार्टी को फ्री छोड़ देना सही है, लेकिन बीच में इंटरफेयर करना कभी-कभी नेसेसरी हो जाता है, ये इंश्योर करने के लिए कि सभी पॉलिटिकल पार्टीज एंड सभी कैंडिडेट्स को फेयर एंड इक्वल चांस मिले कंपीट करने का। इसके अलावा कुछ इलेक्शन लॉ भी है, मतलब कुछ ऐसे कानून भी बनाए गए हैं जो इलेक्शंस के टाइम पर सभी पार्टी एंड कैंडिडेट्स को फॉलो करने पड़ते हैं। तो सबसे पहला ये है कि भाई कोई भी पार्टी, कोई भी कैंडिडेट वोटर्स को ब्राइब नहीं देंगे, ठीक है, पैसे देकर वोट नहीं जीतेंगे, ना ही वोट मांगेंगे पैसे देकर, ना ही किसी वोटर को डराया या धमकाया जाएगा। नेक्स्ट है कि पार्टी एंड कैंडिडेट ना तो कास्ट एंड ना रिलीजन का यूज करके वोट मांगेंगे, मतलब धर्म और जाति के, जाति और धर्म के आधार पर, कास्ट मतलब जाति, रिलीजन मतलब धर्म, तो जाति और धर्म के आधार पर वोट नहीं मांगे जाएँगे। नेक्स्ट है कि इलेक्शन कैंपेन में सभी रिसोर्सेज गवर्नमेंट रिसोर्सेज ही होंगे एंड उन्हीं गवर्नमेंट रिसोर्सेज को ही यूज किया जाएगा। इसके अलावा सेंट्रल लेवल पर जो लोकसभा के इलेक्शन होते हैं उसमें जो खर्चा किया जाएगा वो लगभग कुछ 25 लाख या उससे थोड़ा बहुत ऊपर होगा एंड अगर स्टेट असेंबली की बात की जाए तो उसमें जो है 10 लाख का या उससे ऊपर का खर्चा किया जाएगा। ये मिनिमम है, okay. If they do so, अगर सपोज करो इन सभी रूल्स में से किसी भी पार्टी ने, किसी भी कैंडिडेट ने रूल को ब्रेक कर दिया तो उनके इलेक्शन को रिजेक्ट करा जाएगा कोर्ट में, एंड तब भी रिजेक्ट किया जाएगा अगर सपोज करो कोई पार्टी जीत गई एंड जब ये पता चला, ये कोर्ट में साबित हो गया कि उसने जीतने के लिए इन रूल्स को ब्रेक किया है, तो जीतने के बावजूद भी उनके इलेक्शन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा कोर्ट में।
In addition to the laws, all the political parties in our country have agreed to model code of conduct for election campaign. इसके अलावा कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, कुछ सर्टेन गाइडलाइंस होती हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज को फॉलो करनी पड़ती हैं। उन्हीं सर्टेन गाइडलाइन को, उन्हीं सर्टेन रूल्स को कोड ऑफ कंडक्ट कहा जाता है। तो ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है, बेसिकली जो रूल्स हैं, जो रेगुलेशंस हैं, ठीक है, जो सेट ऑफ गाइडलाइंस हैं, ये गाइडलाइंस हर पॉलिटिकल पार्टी को फॉलो करनी पड़ती है। According to this no party और कैंडिडेट कैन. अब ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है? इसमें पहला तो ये लिखा हुआ है कि कोई भी पार्टी इलेक्शन कैंपेन के टाइम पर किसी भी वर्शिप प्लेस का इस्तेमाल नहीं कर सकती अपने इलेक्शन प्रोपेगेंडा के लिए। जैसे कि सपोज करो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ना तो हिंदू टेम्पल का, ना मॉस्क का, ना ही जहां पर क्रिश्चियन जाते हैं बेसिकली चर्च में, तो ऐसे किसी भी धार्मिक स्थान का, धार्मिक प्लेस का यूज नहीं करेंगे इलेक्शन प्रोपेगेंडा में, ठीक है। इसके अलावा एंड हाँ, एक चीज और ध्यान रखना कि किसी भी धार्मिक स्थल का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया जा सकता क्योंकि हमारा देश एक सेक्युलर देश है, है ना, तो ये किसी भी एक पर्टिकुलर रिलीजन को रिप्रेजेंट नहीं करता। नेक्स्ट है कि इलेक्शन कैंपेन में कोई पार्टी या कैंडिडेट गवर्नमेंट व्हीकल्स का यूज नहीं करेंगे, सरकारी एयरक्राफ्ट का यूज नहीं करेंगे एंड ना ही किसी सरकारी अधिकारी का यूज करेंगे अपने पार्टी के प्रोपेगेंडा को प्रमोट करने के लिए। नेक्स्ट है वंस इलेक्शन आर अनाउंस्ड, कि जब अगर इलेक्शन अनाउंस हो गए, so ministers shall not lay foundation stone of any project, take any big policy decision और make any promises of providing the public facility. देखो अगर एक बार इलेक्शन अनाउंस हो गए तो जो मिनिस्टर्स होते हैं वो ना, ना तो कोई एक बड़ा प्रोजेक्ट हाथ में ले सकते हैं, ना ही किसी बड़े प्रोजेक्ट की या किसी बड़ी पॉलिसी की अनाउंसमेंट लोगों के आगे कर सकते हैं, एंड ना ही लोगों के सामने कोई ऐसी पब्लिक फैसिलिटी को प्रोवाइड करने की प्रॉमिस कर सकते हैं। अगर किसी पार्टी ने ऐसा किया तो उससे होगा क्या? उससे नुकसान अदर पार्टी को होगा। क्यों? क्योंकि अगर एक पार्टी इस तरीके से बोल देगी कि भाई हम तुम लोगों के लिए ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लेकर आएंगे, ये पॉलिसी डिसीजन लेकर आएंगे, तो इससे होगा ये कि भाई जिस पार्टी ने ये इतने बड़े-बड़े वादे कर दिए तो सभी लोग उन्हीं को ही वोट देंगे, ठीक है, एंड जो रेस्ट पार्टी हो गई तो उनके लिए तो फिर ये अन्याय हो जाएगा ना, अनफेयर हो जाएगा, अनजस्ट हो जाएगा। तो इसीलिए ये कहा गया कि कोई भी पार्टी जो है, कोई भी पार्टी एंड कोई भी कैंडिडेट इलेक्शन कैंपेन के टाइम पर ऐसे बड़े-बड़े वादे नहीं करेगा एंड ना ही ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लोगों के आगे बताएंगे एंड ना ही किसी चीज का ऐसे बड़े वाय-, अ, ऐसे बड़े चीजों का, बड़े प्रोजेक्ट का या पब्लिक फैसिलिटी का प्रॉमिस करेंगे, ठीक है।
सो, इतना अभी के लिए बहुत है। आगे वाला जो टॉपिक है polling and counting of votes, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. Class 9th की Civics का ये है चैप्टर नंबर 3 एंड इस चैप्टर में अभी हम बात करेंगे about polling and the counting of the votes. Polling का मतलब होता है वोट डालना, काउंटिंग ऑफ वोट्स का मतलब होता है वोट गिनना। देखो हमने इलेक्शन को लेकर काफी सारे स्टेजेस पढ़ लिए। देखो जिसमें हमने क्या-क्या जाना कि भाई जो वोटर्स होंगे उनकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, उनकी एज होनी चाहिए 18 या 18 से अबव, ठीक है। फिर हमने कैंडिडेट्स की एलिजिबिलिटी जानी, वो कैंडिडेट्स जो इलेक्शन में चुनाव लड़ सकते हैं उनके लिए मिनिमम एज होनी चाहिए 25। फिर हमने ये जाना कि जब कैंडिडेट्स को चुन लिया जाता है, मतलब कि भाई कौन-कौन उम्मीदवार किस-किस पार्टी से खड़े होंगे, तो उनकी ना फिर लिस्ट बना ली जाती है। एंड फिर कैंडिडेट्स की लिस्ट बनाने के बाद इनको कुछ और क्राइटेरिया जो है वो फिल करने पड़ते हैं, जैसे कि फॉर्म वगैरह फिल करने पड़ते हैं, अपनी एसेट्स के बारे में बताना पड़ता है, ठीक है। फिर इसके बाद इनको इलेक्शन कैंपेन जो है वो रन करना पड़ता है एंड कैंपेन में ये लोगों के साथ जुड़ते हैं, लोगों को अपनी पॉलिसी प्रोग्राम्स के बारे में बताते हैं एंड then यहाँ से लोग डिसाइड करते हैं कि वो किसको वोट देंगे। तो ये जो वोटर्स वोट देते हैं, मतलब हम जो आम जनता है जब हम वोट देते हैं तो वो इलेक्शन का फाइनल स्टेज कहलाता है, ठीक है। So the final stage of an election is the day when the voters cast और पोल देयर वोट। तो जब हम वोटर्स अपने वोट को डाल देते हैं, कास्ट कर देते हैं या पोल कर देते हैं, तो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है एक इलेक्शन डे एंड ये इलेक्शन का सबसे लास्ट स्टेज होता है। तो क्वेश्चन आ सकता है, एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि भाई इलेक्शन डे क्या होता है, तो आपको बताना है कि इलेक्शन डे का मतलब है कि जब हम वोटर्स अपने वोट कास्ट कर देते हैं तो उसे इलेक्शन डे कहा जाता है एंड ये इलेक्शन का फाइनल स्टेज होता है, ठीक है। Every person whose name is on the voters list can go to a nearby polling booth. देखो जिस भी पर्सन का नाम वोटर्स लिस्ट में है, वोटर लिस्ट में नाम किसका होता है? जिसकी उम्र 18 या 18 से अबव है, मतलब वो हर इंसान जो वोट देने के लिए एलिजिबल है उनका नाम वोटर लिस्ट में होता है। तो जिस भी इंसान का नाम वोटर लिस्ट में होगा वो पोलिंग बूथ में जाकर वोट देंगे। अब ये पोलिंग बूथ कहाँ पर होता है? ये सिचुएटेड होता है आपके घर के बिल्कुल पास में ही, या तो किसी लोकल स्कूल में या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफिस में, ठीक है।
Once the voter goes inside the booth, जब एक बार वोटर बूथ के अंदर चला जाता है तो जो इलेक्शन ऑफिशियल होते हैं, इलेक्शन ऑफिशियल का मतलब जो इलेक्शन अधिकारी होते हैं, वो उनको आइडेंटिफाई करते हैं, किनको, सभी वोटर्स को। तो इलेक्शन ऑफिशियल सभी वोटर्स की आइडेंटिटी कार्ड देखते हैं, उनके फिंगर पर एक पेन से मार्क कर देते हैं एंड फिर उनको पोलिंग बूथ के अंदर जाकर वोट देने के लिए अलाउ कर दिया जाता है। अब एक चीज और यहाँ पर याद रखना कि जब पोलिंग बूथ में वोटिंग हो रही होती है तो उस टाइम पर हर पार्टी के जो एजेंट्स होते हैं वो भी अंदर बैठे होते हैं। वो इसीलिए अंदर बैठे होते हैं ताकि ये इंश्योर किया जा सके कि भाई जो इलेक्शन हो रहे हैं, जो वोटिंग हो रही है, वो बिल्कुल फेयर तरीके से हो रही है, किसी के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रहा। ठीक है, चलिए अब आगे वाला पॉइंट करते हैं। अच्छा, ये वाला अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ लेना, ऐसे आपके एग्जाम में यहाँ से कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ बताया है कि अर्लियर टाइम पीरियड में किस तरीके से वोट दिए जाते थे एंड आज के टाइम पर किस तरीके से वोट दिए जाते हैं। तो अगर पहले की बात करें तो पहले ना बैलेट पेपर पर वोट दिए जाते थे, आज के टाइम पर मशीन पर वोट दिए जाते हैं। तो देखो पहले के टाइम पर क्या होता था कि वोटर्स अगर किसी स्पेसिफिक पार्टी को वोट देना चाहते थे तो बैलेट पेपर पर स्टैंप लगाना पड़ता था। बैलेट पेपर क्या होता था? एक शीट ऑफ पेपर, कागज का एक शीट जिस पर उन सभी कैंडिडेट्स के नाम लिखे हुए होते थे जो चुनाव में लड़ रहे हैं एंड उनकी पार्टी का नाम लिखा होता था एंड उनके पार्टी के रिस्पेक्टिव सिंबल्स भी वहाँ पर होते थे। ठीक है, तो जैसे ये बैलेट पेपर हुआ, अगर आपने बीजेपी को वोट देना है तो स्टैंप लगा दिया उनके नाम पर, अगर आपने कांग्रेस को वोट देना है तो उनके नाम पर आपने स्टैंप लगा दिया। ठीक है, तो इस तरीके से आपको कागज की शीट पर which is called ballot paper, उस पर स्टैंप लगाना पड़ता था। बट अगर आज के टाइम की बात करें तो आज के टाइम पर मशीन का यूज होता है। तो आज के टाइम पर ईवीएम का यूज होता है। इसकी फुल फॉर्म एग्जामिनर पूछ लेता है, ध्यान रखना। तो फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। ठीक है, तो आज के टाइम पर ईवीएम का यूज होता है एंड इसमें वोट्स को रिकॉर्ड किया जाता है। The machine shows the name of the candidate and the party symbol. इस मशीन पर क्या होता है? सभी पार्टी के नाम, ठीक है, इसके अलावा उनके सिंबल एंड जो कैंडिडेट्स चुनाव लड़ रहे हैं उन सभी के नाम लिखे हुए होते हैं। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो होते हैं उनके अपने खुद सिंबल्स भी होते हैं जो कि इलेक्शन कमीशन के द्वारा अलॉट किए जाते हैं। देखो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट का मतलब वो है जिसने किसी अदर पार्टी के साथ अलायंस नहीं बनाया, जिसकी खुद की अकेले की पार्टी है, तो वो भी इलेक्शन में, चुनाव में आ सकते हैं, लड़ सकते हैं। ठीक है, तो उनको जो सिंबल अलॉट किया जाता है वो सिंबल इलेक्शन कमीशन के द्वारा अलॉटेड होता है, ध्यान रखना।
अब आपने ईवीएम मशीन पर जाकर क्या करना होता है, एक बटन को प्रेस करना होता है उस नाम के अगेंस्ट जिसे आप वोट देना चाहते हैं, ठीक है। जैसे कि सपोज करो यहाँ पर बीजेपी है, यहाँ पर कांग्रेस है, यहाँ पर आम आदमी पार्टी है, तो आप इनमें से अगर किसी को वोट देना चाहते हैं तो आपको ऐसे बटन को प्रेस करना होगा। अगर ये बटन प्रेस करोगे तो ये जीत जाएंगे, ये करोगे तो ये वाले जीत जाएंगे, ठीक है। Once the polling is over, all the EVM are sealed. एक बार अगर पोलिंग हो जाती है ना, तो सभी ईवीएम को जो मशीन्स है उनको सील कर दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है एंड एक सिक्योर एंड सेफ प्लेस पर लेकर जाया जाता है। फिर एक ना डेट को फिक्स करा जाता है, कुछ दिन के बाद एक डेट फिक्स होती है एंड उस टाइम पर सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज की जो ईवीएम है उनको एक साथ ओपन किया जाता है एंड वोट्स को काउंट किया जाता है। The agents of all the candidates are present there to ensure that the counting is done properly. अब यहाँ पर भी आपने क्या देखा था कि जब वोट होता है तब भी कैंडिडेट्स के जो एजेंट्स होते हैं वो बैठे होते हैं, ये इंश्योर करने के लिए कि वोटिंग फेयर तरीके से हो रही है। एंड यहाँ पर भी सभी पार्टीज के जो कैंडिडेट्स के एजेंट्स हैं वो बैठे हुए होते हैं जब वोट की काउंटिंग होती है, ये इंश्योर करने के लिए कि वोट्स की काउंटिंग फेयर तरीके से हो रही है। सो ऑल एंड ऑल हमारे यहाँ पर इलेक्शन के टाइम पर पूरी ट्रांसपेरेंसी होती है। The candidates who secure the highest number of votes, जिस कैंडिडेट को सबसे ज्यादा वोट मिले हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी से उसको विजेता घोषित कर दिया जाता है। एंड जो जनरल इलेक्शन होते हैं उसमें जो वोट्स की काउंटिंग होती है ना, तो सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो वोट्स की काउंटिंग मतलब वोट को जब गिना जाता है तो वो एक ही टाइम पर एक ही दिन में गिन लिया जाता है। एंड उसी टाइम पर हमें टेलीविजन में, न्यूज़ रिपोर्ट में अप टू डेट ऐसे न्यूज़ मिलती रहती है, रेडियो के द्वारा, न्यूज़पेपर, टेलीविज़न चैनल्स के द्वारा हमें रिपोर्ट मिलती रहती है कि अभी कितने वोट्स काउंट हो चुके हैं, कितने आवर्स अभी बाकी हैं, कितना टाइम अभी बाकी है रिजल्ट डिक्लेयर होने में। तो हमें ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं कि वोट काउंट होने कब शुरू हुए, कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में किसने वोट जीता, कितने वोट पाकर वोट जीता, ठीक है। And it becomes clear as to who will form the next government. तो हमें ना ये अंदाज़ा television channels, news reports and radio के थ्रू पता लग जाता है कि नेक्स्ट गवर्नमेंट किसकी बनने वाली है, क्योंकि हमें अपडेट मिलता रहता है कि किसको ज्यादा वोट मिले। अब ये जो नेक्स्ट पार्ट है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. 9th class के Civics का ये है चैप्टर नंबर 3 एंड इस चैप्टर में हम बात करेंगे इस टॉपिक के बारे में कि भाई जो इलेक्शन होते हैं इंडिया में, क्या ये इलेक्शन डेमोक्रेटिक है या नहीं है। तो अगर इलेक्शन डेमोक्रेटिक है तो कैसे हैं, और अगर डेमोक्रेटिक नहीं है तो फिर इलेक्शन का फायदा क्या है, है ना। तो इन चीजों के बारे में अभी हम जानेंगे।
We get to read a lot about unfair practices in election. देखो, हमें ना इलेक्शंस में अनफेयर प्रैक्टिसेस के बारे में पढ़ने को बहुत कुछ मिलता है, जैसे कि न्यूज़पेपर, टेलीविजन रिपोर्ट्स में हमें ये देखने को मिलता है कि एक पार्टी दूसरी पार्टी पर एलिगेशन लगा रही है, या फिर जो पार्टी हार गई है वो जीती हुई पार्टी पर एलिगेशन लगा रही है कि इन लोगों ने अनफेयर प्रैक्टिसेस का यूज़ किया है, अनफेयर प्रैक्टिसेस का यूज़ करके ये लोग जीते हैं। तो इस तरीके के एलिगेशन हमने बहुत बार सुने हैं। अब हम यहाँ ये देखेंगे कि भाई एक पार्टी दूसरी पार्टी पर किस तरीके के इल्जाम लगाती है। तो पहला इस तरीके का एलिगेशन लगता है कि भाई जो पार्टी जीती है इसने फॉल्स नेम का यूज करके अपनी तरफ वोट कर लिए हैं एंड जेन्युइन लोगों के नाम वोटर लिस्ट से हटा दिए। दूसरा इस तरीके का एलिगेशन देखने को मिलता है कि जो पार्टी जीती है इसने ना गवर्नमेंट फैसिलिटीज का मिसयूज किया है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का यूज किया है इलेक्शन कैंपेन के टाइम पे। अच्छा, एक चीज आपको मैं बता दूं कि जब इलेक्शन कैंपेन होते हैं तो कोई भी सरकारी अधिकारी किसी पार्टी के लिए नहीं बोलेगा, ये तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल होता है। नेक्स्ट है एक्सेसिव यूज ऑफ मनी। अच्छा, कई बार ऐसे भी एलिगेशन लगते हैं कि जो पार्टी है सामने वाली वो बड़ी पार्टी है भाई, है ना, उसमें जो कैंडिडेट है वो काफी ज्यादा रिच है, जो उम्मीदवार है ना उनके पास बहुत पैसा है, तो उन्होंने ब्राइब देकर लोगों से वोट खरीद लिए हैं। इस तरीके के भी एलिगेशन लगते हैं। नेक्स्ट, ऐसे भी एलिगेशन लगते हैं कि वोटर्स को इंटिमिडेट किया जाता है, मतलब डराया धमकाया जाता है, रिगिंग की जाती है पोलिंग डे पर। रिगिंग का मतलब होता है डिसऑनेस्टी, ठीक है। तो इस तरीके के एलिगेशंस देखने को मिलते हैं। अब अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए क्या ये सारे एलिगेशन सही हैं, तो आपको आंसर में यही बोलना है कि देखो इसमें से काफी सारे जो ये एलिगेशंस है ना ये सही हैं। We feel unhappy when we read और सी सच रिपोर्ट्स। हालांकि हम जब ऐसे एलिगेशन सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो हमें सुनने में और पढ़ने में ये सब चीजें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। बट फॉर्चुनेटली ये जो अनफेयर प्रैक्टिसेस होते हैं इलेक्शन में, ये इतने लार्ज स्केल पर नहीं होते कि इलेक्शंस के मायने ही बदल जाएं, ठीक है। इसके अलावा यहां से एक बेसिक क्वेश्चन अराइज होता है, can a party win an election and come to power not because it has popular support but through electoral malpractices. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या एक ऐसी पार्टी जीत सकती है इलेक्शन में या पावर में आ सकती है जिसके पास पॉपुलर सपोर्ट तो नहीं है, मतलब जनता का सपोर्ट नहीं है, लेकिन इलेक्टोरल मैल प्रैक्टिसेस की वजह से वो पार्टी जीत गई है, क्या ऐसा हो सकता है? तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा वाइटल है, इसको केयरफुली एग्जामिन करने की जरूरत है। तो इसके लिए हम यहाँ पर ना कुछ चीजें पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन के बारे में।
One simple way of checking whether elections are fair or not is to look at who conduct the elections. अगर हमने ये जानना है ना कि इलेक्शंस फेयर तरीके से हुए हैं या नहीं हुए हैं, इसको जानने से पहले हमें ये समझना होगा कि इलेक्शंस कंडक्ट कराने की जिम्मेदारी किसकी है। तो इलेक्शन कंडक्ट कराने की जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की। एंड ये जो इलेक्शन कमीशन है ये इंडिपेंडेंट बॉडी होती है। तो क्या इलेक्शन कमीशंस गवर्नमेंट से इंडिपेंडेंट होते हैं या गवर्नमेंट का इलेक्शन कमीशन पर इन्फ्लुएंस होता है? इन सारे क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। There are other various questions as well. Can the government और the ruling party influence and pressurise them? तो जो इलेक्शन कमीशन वोट कंडक्ट कराते हैं, इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं, वोट की काउंटिंग कराते हैं, तो जो ये इलेक्शन कमीशन होती है क्या इस पर गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस होता है या रूलिंग पार्टी का इन्फ्लुएंस होता है या फिर इन पर किसी तरीके का प्रेशराइज बनाया जा सकता है? क्या इन पर किसी तरीके का दबाव बनाया जा सकता है? Do they have enough powers to be able to conduct free and fair elections? क्या इलेक्शन कमीशंस के पास इतनी आज़ादी है कि वो फ्री एंड फेयर तरीके से इलेक्शन कराए? क्या वो एक्चुअली में अपनी पावर को सही ढंग से यूज कर रही है? तो ये जो सारे क्वेश्चन हैं इनके आंसर हम आगे देखेंगे और इनके आंसर से आपको क्लियर हो जाएगा कि हमारे जो यहाँ पर इलेक्शंस होते हैं भारत में वो डेमोक्रेटिक हैं कि नहीं हैं, और अगर डेमोक्रेटिक हैं तो कैसे हैं। तो यहाँ पर आंसर दिए गए हैं इन सारे क्वेश्चंस के। In our country elections are conducted by an independent and very powerful election commission. तो ये तो आपने यहाँ पर ऐसे हाईलाइट कर लेना है कि हमारे यहाँ पर जो इलेक्शंस है वो कंडक्ट किए जाते हैं ईसी के द्वारा। ईसी मतलब इलेक्शन कमीशंस। इसमें ना बहुत सारे मेंबर्स होते हैं जो इलेक्शन कमीशन के मेंबर होते हैं, जो इलेक्शन को कंडक्ट कराते हैं, इलेक्शन में सभी चीजों को सुपरवाइज करते हैं। It enjoys the same kind of independence that judiciary enjoys. यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात देखो क्या बता दी है कि जिस तरीके से हमारे देश की जुडिशरी मतलब न्यायपालिका इंडिपेंडेंट है, that means कि हमारी न्यायपालिका पर, हमारी जुडिशरी सिस्टम पर, जजेस पर कोई भी किसी तरीके का दबाव नहीं बना सकता क्योंकि वो फ्री है, ठीक है। किस कोई भी जुडिशरी के ऊपर प्रेशर नहीं बना सकता, किसी का इन्फ्लुएंस नहीं होगा क्योंकि हमारी न्यायपालिका जो है वो बिल्कुल स्वतंत्र है। So in the same way यही पावर किसको मिली हुई है? इलेक्शन कमीशन को मिली हुई है। तो इनके ऊपर भी कोई भी किसी तरीके का दबाव नहीं बना सकता एंड ये बॉडी बिल्कुल इंडिपेंडेंट है। कौन सी बॉडी इंडिपेंडेंट है? इलेक्शन कमीशन की, ठीक है।
The chief election commissioner is appointed by the president of India. Important question आ गया, क्वेश्चन ये पूछ सकता है एग्जामिनर कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनको अपॉइंट किसके द्वारा किया जाता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। राष्ट्रपति जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करते हैं। बट अगर इनको एक बार अपॉइंट कर दिया, किनको? चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, फिर ना ये ना तो प्रेसिडेंट के लिए एंड ना ही गवर्नमेंट में किसी पार्टी को ये आंसरेबल होते हैं। तो इनको ना आंसर नहीं देना पड़ता। अगर इलेक्शन कमिश्नर ने किसी चीज का डिसीजन ले लिया तो वो डिसीजन फाइनल माना जाएगा, ठीक है। They are not answerable to president and not to government. Even if the ruling party और the government doesn't like what the commissioner does. अगर सपोज करो जो रूलिंग पार्टी है, जो जीत रही है पार्टी, या गवर्नमेंट के लोगों को इलेक्शन कमिश्नर की पॉलिसीज पसंद नहीं आ रही है, रूल्स पसंद नहीं आ रहे हैं, तो भी वो कुछ नहीं कर सकते, उनको फिर भी वो रूल्स एंड पॉलिसीज माननी पड़ेगी। सो यहाँ पर हमने क्या समझा कि चीफ इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो डिसीजन दे दिया वो फाइनल डिसीजन होगा, सबको मानना पड़ेगा, चाहे किसी को पसंद आए ना आए। एंड कोई भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर किसी भी तरीके का दबाव नहीं बना सकता, ठीक है। एंड एक और चीज है, it is virtually impossible for it to remove the CEC. That means कि अगर किसी रूलिंग पार्टी को, गवर्नमेंट को कमीशंस का, इलेक्शन कमीशंस का काम पसंद नहीं आ रहा है तो ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटा नहीं सकते। मतलब इनको हटाया तो जा सकता है, देखो जा सकता है, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं, लेकिन मतलब बहुत रेयर चांसेस में हटाया जा सकता है, इजी नहीं है इनको हटाना, ठीक है। नेक्स्ट है कि भाई अगर हम ना इंडिया के इलेक्शन कमीशंस की पावर को दूसरे देश के इलेक्शन कमीशंस के साथ कंपेयर करें तो आपको पता चलेगा कि भारत में इलेक्शन कमीशन के पास जो वाइड रेंज की पावर होती है ना, वो पावर अदर कंट्रीज में किसी भी इलेक्शन कमीशन के पास शायद ही होती हो। तो अब हम यहां पर देखेंगे कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शंस को किस तरीके से कंट्रोल करते हैं। तो सबसे पहला है EC takes decision on every aspect of the conduct. Election को कंडक्ट करने में सारे डिसीजंस जो है वो ईसी के होते हैं, इलेक्शन कमीशन के होते हैं। इसके अलावा इलेक्शंस के हर स्टेज को कंट्रोल किया जाता है ईसी के द्वारा, जैसे कि अनाउंसमेंट से लेकर कि भाई कब से इलेक्शन हो रहे हैं तब से लेकर इलेक्शन के रिजल्ट तक सारा का सारा कंट्रोल ईसी के पास होता है।
नेक्स्ट है ईसी के थ्रू, इलेक्शन कमीशन के थ्रू कुछ बेसिक गाइडलाइन, कुछ बेसिक रूल बता दिए जाते हैं हर एक कैंडिडेट एंड उसकी पार्टी को, जिन्हें हम कहते हैं code of conduct. And in code of conduct को हर एक कैंडिडेट को, हर एक पार्टी को फॉलो करना पड़ता है। लेकिन अगर ये बेसिक गाइडलाइन कोई कैंडिडेट, उम्मीदवार या पार्टी फॉलो नहीं करेगी, इन रूल्स का अगर वॉयलेट करेगी, वॉयलेशन करेगी, तो उन्हें पनिश कर दिया जाएगा। इनफैक्ट उनके इलेक्शन को रिजेक्ट भी किया जा सकता है। During this period the EC can order the government to follow some guidelines. इस टाइम पर इलेक्शन कमीशन गवर्नमेंट को भी कुछ ऑर्डर दे सकती है कि गवर्नमेंट को कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी है। अब ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि इलेक्शंस करते वक्त कोई भी गवर्नमेंट पावर का मिसयूज ना करे, ना ही कोई पार्टी और कैंडिडेट गवर्नमेंट पावर का मिसयूज करके इलेक्शन को जीतने की कोशिश करे, ना ही कोई गवर्नमेंट पार्टी या गवर्नमेंट, अ, जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो सरकारी अधिकारी होते हैं, उनका इलेक्शन में कोई यूज करे, क्योंकि सरकारी अधिकारी जो हैं उनके ऊपर एक तरीके का लिमिटेशन होता है कि वो किसी भी पार्टी के लिए नहीं बोलेंगे, किसी पार्टी के फेवर में नहीं बोलेंगे, ना ही किसी, अ, पार्टी के साथ वो इलेक्शन कैंपेन में जाएँगे। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं उनको ना ट्रांसफर भी कर दिया जाता है ईसी के द्वारा। ये सारा का सारा डिसीजन किसका होता है? इलेक्शन कमीशन का होता है। जितने भी लोग इलेक्शंस की ड्यूटी में लगे हैं वो सारे के सारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स इलेक्शन के टाइम पर ईसी के अंडर होते हैं, ना कि गवर्नमेंट के। ठीक है, जितने भी कर्मचारी इलेक्शन ड्यूटी में लगे हुए होंगे वो सब इलेक्शन कमीशन की बात मानेंगे, गवर्नमेंट की बात नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्टली इलेक्शन कमीशन के अंडर में होंगे जब तक इलेक्शन, अ, का रिजल्ट नहीं आ जाता। ठीक है, In the last 25 years or so, the Election Commission has begun to exercise all its power and even expand them, and it is very common now for the Election Commission to reprimand the government and the administration of the lapses. देखो, हम कुछ लास्ट 25 इयर्स की बात करें तो इलेक्शन कमीशन की पावर्स जो है उनको और ज्यादा एक्सपैंड कर दिया गया, एंड ये कोई नई बात नहीं है अगर इलेक्शन कमीशन गवर्नमेंट को रेप्रीमेंड करे, उनको मतलब किसी गाइडलाइन को तोड़ने के लिए अगर उनको गुस्सा करे तो। And when election official come to the opinion that polling was not fair in some booths, अगर इलेक्शन ऑफिशियल्स ने, इलेक्शन अधिकारियों ने या इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स हैं उन्होंने अगर ये कह दिया कि भाई किसी पोलिंग बूथ में फेयर तरीके से इलेक्शन नहीं हुए, तो क्या होगा, दोबारा से रीपोल किया जा सकता है। अगर इलेक्शन कमीशन ने ये बोला कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में फेयर तरीके से इलेक्शन नहीं हुए या एंटायर कॉन्स्टिट्यूएंसी में फेयर तरीके से इलेक्शन नहीं हुए, तो ईसी के पास ये भी पावर है कि वो रीपोल का ऑर्डर दे सकते हैं। The ruling party often do not like what EC does. कई बार क्या होता है कि जो पार्टीज होती हैं एंड ईसी होती है, इनके बीच में फ्रिक्शन आ जाता है, तो रूलिंग पार्टी को कई बार ईसी की चीजें पसंद नहीं आती है, जो रूल्स वो बनाती है वो पसंद नहीं आती है, लेकिन फिर भी रूलिंग पार्टी को वही काम करना पड़ता है, वही चीज, वही जो रूल्स है वो फॉलो करने पड़ते हैं जो ईसी ने बनाए हैं। This wouldn't have happened if the EC was not independent and powerful. लेकिन अगर यहाँ पर आप एक बात सोचो, अगर ईसी को हम इंडिपेंडेंट ना बनाते, जिस तरीके से हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, तो फिर क्या ईसी इतने पावरफुल हो पाते? नहीं हो पाते ना। तो ईसी को अगर हम इंडिपेंडेंट नहीं बनाते या इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स हैं अगर हम उनको इंडिपेंडेंट नहीं बनाते ना, तो इनके ऊपर बहुत प्रेशर रहता। अब ये इंडिपेंडेंट है तो इसीलिए जो पार्टी है, जो कैंडिडेट है, उनको ईसी की बात माननी ही पड़ती है। ठीक है, यहां पर एक पॉइंट तो हमारा प्रूव हुआ कि इलेक्शन कमीशन के अंडर में इलेक्शंस होते हैं एंड इलेक्शन कमीशन एकदम इंडिपेंडेंट एंड फ्री बॉडी है। तो इससे हमें ये तो समझ में आता है कि भाई इलेक्शंस जो है हमारे यहाँ पर वो डेमोक्रेटिक तरीके से होते हैं। दूसरा एक और तरीके से समझा जा सकता है विच इज पॉपुलर पार्टिसिपेशन. इसका मतलब है कि लोग इलेक्शन में कितना पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर हमें इलेक्शन प्रोसेस की क्वालिटी को चेक करना है तो हमें कैसे चेक करने को मिलेगा कि लोग यहाँ पर कितने एंथुजियाज्म से, कितने उत्साहित होकर पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्शंस में। अगर सपोज करो लोगों को इलेक्शन में इंटरेस्ट ही नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि वहां पर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो रहे। लेकिन अगर लोगों को इंटरेस्ट है, इसमें इलेक्शन के पार्टिसिपेशन में, तो फिर इसका मतलब है कि वहां पर इलेक्शन फ्री एंड फेयर तरीके से हो रहे हैं। दूसरा तरीका यह है that people's participation in election is usually measured by voters turnover figures. Voters turnover figures का मतलब है कि देखो क्या होता है कि सपोज करो कि हमारे यहाँ पर 80% लोग हैं जो वोट डाल सकते हैं। अब इसमें से एक्चुअल कितने लोग हैं जो वोट डालने जाते हैं, तो एक्चुअल जितने लोग हैं वोट डालने जो जाते हैं उनको हम कहते हैं वोटर टर्नओवर फिगर। तो आप लोगों को हम बता दें कि भाई अगर, अगर हम कुछ लास्ट 50 ईयर की बात करें तो यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका में ये जो वोटर्स का टर्नओवर फिगर है वो डिक्लाइन होता जा रहा है। मतलब वहां पर लोग इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं वोट देने में। बट अगर इंडिया की बात की जाए तो ये टर्नओवर या तो स्टेबल है या फिर थोड़ा ऊपर गया है। तो हमारे यहाँ पर आज भी लोग इलेक्शन में विश्वास रखते हैं। ठीक है, यहां पर देखो फिगर के थ्रू समझाया हुआ है इसको।
ये वाला पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पर पुअर पीपल मतलब गरीब लोग, इलिटरेट पीपल मतलब अनपढ़ लोग, एंड अंडर प्रिविलेज्ड पीपल मतलब डाउन ट्रोडन लोग, ये लोग ना लार्ज प्रपोर्शन में वोट देते हैं। वेयर एज अगर इन्हीं के कंपैरिजन में हम यहाँ पर रिच एंड प्रिविलेज सेक्शन की बात करें तो ये लोग वोट कम देते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर इंडिया की बात की जाए तो यहाँ पर पुअर पीपल सबसे ज्यादा वोट देते हैं, illiterate and downtrodden people सबसे ज्यादा वोट देते हैं, वेयर एज जो रिच एंड प्रिविलेज सेक्शन है यहाँ का वो वोट कम देते हैं। अब यही चीज बिल्कुल अपोजिट है वेस्टर्न डेमोक्रेसीज में, जैसे कि यूएसए हो गया, फ्रांस हो गया। तो जो वेस्टर्न डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं वहां पर बिल्कुल उल्टा है। वहां पर रिच लोग ज्यादा वोट देते हैं, प्रिविलेज्ड सेक्शन के लोग ज्यादा वोट देते हैं एंड पुअर लोग जो हैं वो वहां पर कम वोट देते हैं। For example United States of America की बात करें तो वहां पर जो अफ्रीकन अमेरिकन्स हैं, जो ब्लैक पीपल हैं, ठीक है, जो ब्लैक पीपल हैं वो कम वोट देते हैं as compare to white. White people large proportion में वोट देते हैं, whereas black people and Hispanics जो हैं वो कम, अ, मात्रा में वोट देते हैं। हिस्पैनिक्स वो हैं जिनका अमेरिका में ओरिजिन नहीं हुआ, बेसिकली इनका कल्चर थोड़ा इनसे अलग होता है। अच्छा, यहाँ पर देखो जिस तरीके से यहाँ पर देखो वोटर टर्नआउट भी दिखा रखा है। अपर कास्ट के लोग कितने हैं जो वोट देने जाते हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, एंड यहाँ पर यूएसए का बताया है white people, black people, Hispanic people. तो देखो किस तरीके से दिखाया है कि अगर हम इंडिया की बात करें तो अपर कास्ट लोग, ओबीसी, एससी, एसटी ये लोग वोट देने जाते हैं, एंड इसमें से एससी लोग जो हैं, जो स्केड्यूल्ड कास्ट के लोग हैं, वो सबसे ज्यादा वोट देते हैं एंड एसटी वाले लोग वोट देते हैं। तो एससी, एसटी ये दो हैं ऐसी, अ, कास्ट जिसमें से लोग लार्ज प्रपोर्शन में वोट देने आते हैं। यूएसए की बात की जाए तो वाइट पीपल, वाइट पीपल वहां पर ज्यादातर रिच हैं, तो ये लोग सबसे ज्यादा वोट देते हैं, वेयर एज ब्लैक एंड जो हिस्पैनिक है वो in comparison to white people बहुत कम मात्रा में वोट देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, common people in India attach a lot of importance to election. देखो हमारे यहाँ भारत में ना हर आम नागरिक के बीच में इलेक्शन की बहुत इंपॉर्टेंस है। उसके पीछे रीजन क्या है कि हर आम नागरिक को ये लगता है कि हम ना इलेक्शन के टाइम पर पॉलिटिकल पार्टीज पर प्रेशर बना सकते हैं कि वो हमारे फेवर की पॉलिसी एंड प्रोग्राम्स को अडॉप्ट करे, एंड इसीलिए हमारे यहाँ क्या होता है, आम नागरिक इलेक्शन का ना पूरा फायदा उठाते हैं। कहने का मतलब है उनको पता होता है कि भाई अगर हम इनको इलेक्ट करेंगे, रिप्रेजेंटेटिव को हम चुनेंगे, तभी तो ये सरकार बना पाएंगे। तो इसीलिए जो कॉमन पीपल है वो पॉलिटिकल पार्टीज पर प्रेशर बनाते हैं कि वो ऐसी पॉलिसीज, ऐसे प्रोग्राम्स को अडॉप्ट करे जो कॉमन लोगों के फेवर में हो। तो इसीलिए हमारे यहाँ पर इलेक्शन को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर हमारे यहाँ पर जो वोटर्स हैं वो इलेक्शन में होने वाली एक्टिविटीज में बहुत ज्यादा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। अगर आप 2004 के इलेक्शन की बात करोगे तो उस टाइम पर जो वन थर्ड वोटर्स थे उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में एंड इलेक्शन से रिलेटेड एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया था। वन थर्ड पॉपुलेशन का मतलब है 100 में से लगभग 33 लोग, ठीक है, जो वोट में ऑलरेडी इंडल्ज थे। इसके अलावा अगर उन ऐसे लोगों की बात की जाए जो वन थर्ड पीपल थे जो इलेक्शन कैंपेन में लगे हुए थे, उनमें से बहुत सारे लोग तो ऐसे थे जिन्होंने ये कहा कि हम पार्टी के बिल्कुल क्लोज में हैं, मतलब हम पॉलिटिकल पार्टी को या स्पेसिफिक पार्टी के मेंबर को जानते हैं। And out of one third population में से हर सेवेंथ वोटर, हर सातवां इंसान ये कहता था कि मैं किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर हूं। सो, यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, बेसिकली देखो इतना याद नहीं रखना है इसमें से, इतन, आपको बस इतना याद रखना है कि हमारे यहाँ ना इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है इलेक्शन को कि बस पूछो ही मत। तो अच्छी बात है, बल्कि वोट देना चाहिए, हम सबका अधिकार है और ये अधिकार ऐसा है हमारे पास कि हम ना तख्ता पलट कर सकते हैं। अगर गवर्नमेंट अच्छे से काम नहीं करेगी तो हम दूसरी गवर्नमेंट ला सकते हैं। तो देखो हमारा एक एक वोट इतना इंपॉर्टेंट है, अगर हम वोट नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, गवर्नमेंट को पता कैसे चलेगा वो ढंग से काम कर रही है कि नहीं कर रही है, राइट। तो वोट सबको देना चाहिए। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि भाई यहाँ पर वन थर्ड पॉपुलेशन जो उसने 2004 में इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया था, सारी एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया था, एंड वन थर्ड पॉपुलेशन में से आधे लोग तो ऐसे थे जो ये कह रहे थे कि वो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के क्लोज में है, एंड हर सातवां इंसान, हर सातवां वोटर ये कह रहा था कि वो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर है। नेक्स्ट पॉइंट है those who participated in India election related activity in India. यहां पर देखो ग्राफ में बताया गया है कि 1996 की बात करें तो 8% लोगों ने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया था, 1998 में 13, 1999 में 21, 2004 की बात करोगे तो ये रेशियो काफी अच्छा बढ़ गया था। तो 32% लोगों ने इलेक्शन में, इलेक्शन एक्टिविटी में पार्टिसिपेट किया एंड अब ये रेशियो और भी ज्यादा इंक्रीज हो चुका है। ठीक है, अब आगे ये वाला पार्ट है हमारा जो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे एंड फिर हमारा ये जो चैप्टर है ना ये कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video.
Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग बात करेंगे about the acceptance of the election outcome. Acceptance का मतलब होता है स्वीकार करना, इलेक्शन आउटकम का मतलब होता है रिजल्ट। ठीक है, तो हमारे यहाँ जो इलेक्शन होते हैं वो फ्री एंड फेयर तरीके से होते हैं, तभी हम उसके आउटकम को एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर तरीके से नहीं होंगे तो बार-बार फेवर किसके हाथ में जाएगा? पावरफुल पार्टी के हाथ में जाएगा। एंड इस सिचुएशन में जो पावरफुल रूलिंग पार्टी है वो तो कभी इलेक्शन को हारेगी ही नहीं। अब अगर हमारे यहाँ इलेक्शन फ्री एंड फेयर तरीके से नहीं होंगे तो क्या आपको लगता है कि लूजिंग पार्टी चुपचाप बैठ जाएगी? नहीं ना, लूजिंग पार्टी क्या करेगी? वो भी क्वेश्चन रेज करेगी। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि जो सामने वाली पार्टी है उसने बेईमानी से इलेक्शन को जीता है। रिग्ड का मतलब होता है बेईमानी करना, डिसऑनेस्टी करना। तो अगर लूजिंग पार्टी को ये लगेगा कि भाई इलेक्शन में माल प्रैक्टिसेस हुई है, तो लूजिंग पार्टी चुप बैठने के बजाय क्वेश्चन रेज करेगी एंड आउटकम को एक्सेप्ट नहीं करेगी। मतलब जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है इलेक्शन में उसको वो एक्सेप्ट नहीं करेगी। Now the outcome of the Indian election speaks for itself. अब इंडिया में जो इलेक्शंस होते हैं इसके जो रिजल्ट होते हैं वो बहुत सारी चीजें बयान करते हैं एंड आउटकम से हमें पता चलता है कि हमारे यहाँ इलेक्शन फ्री एंड फेयर तरीके से हुए भी हैं या नहीं हुए हैं। तो पहला ऑप्शन है कि देखो हमारे यहाँ जो इलेक्शन होते हैं, चाहे नेशनल लेवल की बात करो चाहे स्टेट लेवल की बात करो, तो दोनों ही लेवल पर जब इलेक्शन होते हैं तो रूलिंग पार्टी हारती है, है ना। ऐसा तो नहीं है बार बार रूलिंग पार्टी जीत रही है। तो अगर हम कुछ पिछले 25 सालों की बात करें तो 3 बार जो इलेक्शन हुए होंगे उसमें 2 बार तो रूलिंग पार्टी हारी ही हारी है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि अगर कोई रूलिंग पार्टी हारती है तो हमारे यहाँ एक तो ये चीज स्पष्ट होती है कि लोग कितने अटेंशन देते हैं इस चीज की तरफ कि गवर्नमेंट किस तरीके से काम कर रही है। दूसरा ये कि अगर रूलिंग पार्टी हारती है तो दैट मीन्स कि लोगों को ये समझ में आ रहा है कि सरकार ढंग से काम कर रही है कि नहीं कर रही है। तीसरा ये है कि अगर रूलिंग पार्टी हारती है, इससे ये पता चलता है कि जो इलेक्शन है वो फ्री एंड फेयर तरीके से हो रहे हैं। अगर फ्री एंड फेयर तरीके से इलेक्शन नहीं होंगे तो रूलिंग पार्टी कभी भी नहीं हारेगी। अब यहाँ पर यूएस की बात करें तो वहां पर जो इनकम्बेंट हैं, इनकम्बेंट का मतलब होता है सिटिंग, इसका मतलब होता है जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं जिनके हाथ में सीट है, वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव रेयरली ही अपनी सीट को लूज करते हैं। अगर आप यूएसए में बात करोगे ना, वहां पर क्या होता है कि जब इलेक्शन होते हैं तो वहां के बहुत ही कम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को रिप्लेस किया जाता है। लेकिन हमारे यहाँ अगर आप देखोगे ना, हर 5 साल के बाद जब इलेक्शन होते हैं तो आधे एमपीज एंड आधे से ज्यादा एमएलएज तो अपनी सीट लूज कर देते हैं इलेक्शन में। तो इससे भी हमें समझ में आता है कि हमारे यहाँ फ्री एंड फेयर तरीके से इलेक्शन होते हैं। नेक्स्ट है, अगर कोई कैंडिडेट इलेक्शन के टाइम पर बहुत सारा पैसा खर्च करता है, लोगों को ब्राइब करता है, या फिर वोट्स खरीदता है, या फिर किसी कैंडिडेट के या किसी पार्टी के क्रिमिनल कनेक्शन है एंड उस कनेक्शन की वजह से वो वोट जीतने की कोशिश करता है, तो इससे होता ये है कि भाई जो कैंडिडेट्स है ना उनके इलेक्शन को रिजेक्ट कर दिया जाता है एंड ऐसा वॉयलेशन करने पर उनको सजा भी होती है। ठीक है, इसके अलावा जो कैंडिडेट पैसे से वोट खरीदता है या वो कैंडिडेट जिसके कोई क्रिमिनल कनेक्शन है वो ऑफन ना इलेक्शन में हार ही जाता है, क्योंकि लोग ऐसे लोगों को जो है वोट नहीं देते। नेक्स्ट है कि इलेक्टोरल, अ, जो आउटकम होता है, जो रिजल्ट आता है इलेक्शन के बाद, उसको डिफीटेड पार्टी एक्सेप्ट कर लेती है, ये समझकर कि ये लोगों का वर्डिक्ट है। ठीक है, पीपल्स वर्डिक्ट, कि जनता का जनादेश है, तो वो तो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। लेकिन अगर डिफीटेड पार्टी को ये लगता है ना कि इलेक्शन में मैल प्रैक्टिसेस हुई है, तो डिफीटेड पार्टी जो होगी, लूजिंग पार्टी जो होगी, वो उस आउटकम को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। लेकिन अगर उनको लगता है कि जो इलेक्शंस हैं उसमें जो है इतने मैल प्रैक्टिसेस नहीं हुए, देखो धांधलेबाजी का मतलब क्या होता है, मैल प्रैक्टिस, तो धांधलेबाजी तो होती ही होती है। अगर 10 सीट हैं तो 10 में से 7 ऐसी सीट होंगी जो लोगों ने प्रेफर करी होंगी और 3 ऐसी सीट होंगी जिसमें थोड़ी बहुत मैल प्रैक्टिसेस तो हुई होगी, लेकिन मेजॉरिटी में डिसीजन लोगों का ही होता है। तो ऐसे टाइम पर जो डिफीटिंग पार्टी है वो लोगों के वर्डिक्ट को समझती है, एक्सेप्ट करती है। अब आगे हम इलेक्शन में होने वाले चैलेंजेस की बात करेंगे। हमने ये तो जान लिया कि भाई इलेक्शंस जो होते हैं इंडिया में फ्री एंड फेयर तरीके से होते हैं, तो हम जिस भी पार्टी को जिताते हैं वो पार्टी अपनी गवर्नमेंट बना लेती है। ठीक है, लेकिन ये चीज़ हर जगह जो है बिल्कुल ट्रू नहीं बैठती, क्योंकि कई जगह हम भी ये भी देखने को मिलता है कि कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जो अपनी पावर पर या पैसे का यूज़ करके या अनफेयर मीन्स के थ्रू वो इलेक्शन जीत जाते हैं। लेकिन फिर भी हम ये नहीं कह सकते कि सब कुछ, अ, जो है इलेक्शन में सब कुछ मैल प्रैक्टिसेस ही होता है। कहने का मतलब है कि ओवरऑल अगर वर्डिक्ट देखा जाए तो फाइनल लोगों का ही होता है, हम लोगों की ही प्रेफरेंस होती है, तो हम लोग जिन्हें चुनते हैं वही इलेक्शन जीतते हैं। अगर हम कुछ लास्ट 60 इयर्स की बात करें तो इस पे फ्यू एक्सेप्शन, मतलब बहुत ही कम ऐसे, अ, डिबेट हुए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पर लोगों की जो प्रेफरेंस है उसी को ही महत्व दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, yet the picture looks different if we ask deeper question. Are people's preferences based on real knowledge? Are the voters getting a real choice? Is election really level playing field for everyone? Can an ordinary citizen hope to win election? तो देखो ये सारे जो क्वेश्चंस हैं इनका आंसर हम यहीं पर देखेंगे।
तो यहाँ पहला क्वेश्चन है कि क्या लोग जो प्रेफरेंसेस देते हैं इलेक्शन में, मतलब वो किस पार्टी को जिताना चाहते हैं, तो क्या लोग वाकई में रियल नॉलेज का यूज करके प्रेफरेंसेस देते हैं, या फिर मतलब वा-, लोगों के पास वास्तविकता में क्या नॉलेज होती है एंड उस बेसिस पर वो प्रेफरेंसेस देते हैं, या फिर, अ, जो वोटर्स होते हैं क्या उनको रियल चॉइस मिलती है, क्या वास्तविकता में उनको ढंग की चॉइस ऐसे मिलती है, या फिर जो ये इलेक्शन का मैदान है क्या इसमें सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सब कॉमन पीपल, एंड अगर कोई ऑर्डिनरी पीपल इलेक्शन जीते तो क्या वो इलेक्शन में, इलेक्शन में अगर वो ल-, अ, लड़े तो क्या वो इलेक्शन जीत सकता है? ये सब क्वेश्चंस के आंसर ना हम यहाँ देखेंगे। पहला पॉइंट है कि अगर कोई कैंडिडेट एंड पार्टी जिसके पास बहुत सारा पैसा है तो इसे ये इंश्योर नहीं होता कि वो इलेक्शन में जीतेगा ही जीतेगा, लेकिन फिर भी उसके पास कुछ एडवांटेजेस एंड कुछ अपॉर्चुनिटी होती है स्मॉलर पार्टीज एंड इंडिपेंडेंट से ज्यादा। स्मॉलर पार्टी वो हुई जिसके पास बहुत ही लिमिटेड पैसा है, इंडिपेंडेंट वो हुआ एक ऐसा उम्मीदवार जो किसी भी पार्टी के साथ अलायंस में नहीं है। तो आपने यहाँ पर क्या समझना है कि जो कैंडिडेट एंड पार्टी जिसके पास खूब सारा पैसा है उसकी वजह से हम ये तो नहीं कह सकते कि पैसे की वजह से उसकी विक्ट्री हो ही जाएगी, लेकिन फिर भी ऐसे कैंडिडेट एंड पार्टीज जिनके पास पैसा है ना तो उनको एडवांटेज एंड अपॉर्चुनिटी अच्छी मिल जाती है। क्यों? क्योंकि देखो इलेक्शन कैंपेन को करने के लिए खूब सारा पैसा चाहिए एंड जिस पार्टी के पास पैसा होगा वही तो अच्छे से कैंपेन कर पाएगी, वही अच्छे से अपनी पॉलिसीज लोगों के सामने बता पाएगी, वही अच्छे से जो है रैलीज कर पाएगी। एंड जो रैलीज कर पाते हैं, इलेक्शन कैंपेन अच्छे से कर पाते हैं, वही लोग जनता के साथ ज़्यादा अच्छे से जुड़ पाते हैं। तो यहाँ पर जो मोटी पार्टी होती है, मतलब जिसके पास पैसा होता है ना, उसको यहाँ पर अपॉर्चुनिटी एंड एडवांटेज मिल जाता है। नेक्स्ट है कि हमारे यहाँ पर ज्यादातर हिस्सों में हमें यह भी देखने को मिलता है कि वो कैंडिडेट्स जिनके क्रिमिनल कनेक्शंस हैं तो उनको भी कहीं ना कहीं बहुत जल्दी टिकट मिल जाती है मेजर पार्टी की। नेक्स्ट है, some families tend to dominate political parties, tickets are distributed to relatives from these families. तो some families tend to dominate political parties का मतलब यह है कि कुछ ऐसे परिवार होते हैं जो पॉलिटिकल पार्टी को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं। एंड फिर क्या होता है कि उसमें ना फैमिली में ही टिकट बांट दी जाती है। जैसे कि नेपोटिज्म वर्ड सुना है ना, तो वो आप समझ सकते हो कि लोग अपने ही भाईचारे को आगे बढ़ाते रहते हैं, अपनी फैमिली मेंबर को आगे बढ़ाते जाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं किसी भी पार्टी का यहाँ पर नाम नहीं लूंगी, आप इस बा-, इसके बारे में सर्च कर सकते हैं कि एक ही जो फैमिली है उसी के लोग जो है पार्टी में आ रहे हैं। तो आप देखोगे ना क्या होता है कि एक ही फैमिली के लोग जो है वो आगे बढ़ते रहते हैं पॉलिटिकल पार्टी में। तो अगर सेम फैमिली मेंबर के लोग हैं उनको इजीली टिकट मिल जाती है एंड वो इजीली जो है पॉलिटिक्स में आ जाते हैं। Very often election offer little choice to ordinary citizens. तो आम लोगों को ना बहुत ही कम अपॉर्चुनिटी मिलती है, क्योंकि एक तो पहली बात है इनको जल्दी से पार्टी की टिकट नहीं मिलती है, तो मेजर पार्टी इनको जल्दी से टिकट नहीं देती है, ऑर्डिनरी पीपल के पास अपॉर्चुनिटी उतनी नहीं होती। For both the major parties are quite similar to each other both in policies and practices. तो यहाँ हमें ये समझ में आता है कि जो आम लोग हैं ना उनको तो पार्टी की टिकट जल्दी से मिलती ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि पार्टी की टिकट लेने के लिए पैसा भी चाहिए, कनेक्शन भी चाहिए, ठीक है, तो पार्टी तो अपना बेनिफिट ज़्यादा देखती है। एंड यहाँ पर हमने नेपोटिज्म की बात तो कर ही ली है कि वो अपने फैमिली मेंबर को आगे बढ़ाने में ज़्यादा लगे रहते हैं, राइट। एंड इसके अलावा जो पार्टी होती है, अ, वो उनके जो कुछ ऐसे, चाहे वो छोटी पार्टी हो बड़ी पार्टी हो, हालांकि दोनों में जो पॉलिसी होती है, प्रैक्टिसेस होती है वो तो सिमिलर होती है, उनको कानून वगैरह सेम फॉलो करने पड़ते हैं, लेकिन अगर ऑर्डिनरी पीपल की बात की जाए तो ऑर्डिनरी पीपल के पास ना उतने ढंग के विकल्प नहीं होते, चाहे छोटी पार्टी हो बड़ी पार्टी हो। तो बड़ी पार्टी के पास आप देखोगे ना तो बहुत सारे ऐसे अपॉर्चुनिटीज होते हैं, बट छोटी पार्टी ना कहीं ना कहीं पीछे रह जाती है, उसके पास ढंग के विकल्प नहीं होते इलेक्शन में खड़े होने के लिए। अब अगर हम ऐसी स्मॉलर पार्टी की बात करें या इंडिपेंडेंट कैंडिडेट की बात करें तो उनको बहुत सारी चीज़ें सफ़र करनी पड़ती हैं as compare to bigger parties. Bigger parties के पास पैसा है, कनेक्शन है, ठीक है। ये जो चैलेंजेस हैं ये सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि बहुत सारे अदर देशों में भी हैं जहां पर, अ, जो है डेमोक्रेसी फॉलो की जाती है। These deeper issues are a matter of concern and ऐसे जो मुद्दे हैं ये कंसर्न वाले मुद्दे हैं, इन पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। That is why citizens, social activist and organisation have been demanding reform in our electoral system. तो इसीलिए आम नागरिक एंड जो सोशल एक्टिविस्ट है, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं एंड कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये अब डिमांड कर रहे हैं कि भाई इलेक्टोरल सिस्टम में कुछ सुधार किए जाएं, कुछ रिफॉर्म किए जाएं। Can you think of some reform? क्या आप कुछ ऐसे रिफॉर्म के बारे में सोच सकते हो, बता सकते हो? What can an ordinary citizen, uh, do to face these challenges? तो ऐसी जो प्रॉब्लम्स है जो इलेक्शन के टाइम पर एक आम नागरिक को आती है, तो इस टाइम पर एक आम नागरिक को क्या करना चाहिए? क्या आपके पास इसका कुछ सॉल्यूशन है? तो आप ना इस चीज़ को कमेंट कर देना, अ, जो है description box, uh, sorry comment section में, ठीक है। ये वाला चैप्टर ना वाकई में बहुत बड़ा था, लाइक बहुत बड़ा था।
अब हमारा ये जो चैप्टर है यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके अलावा यहाँ पर जो ये क्वेश्चन है इनके आंसर आप किस तरीके से ढूंढ सकते हो, आप ना दोबारा से इनको रीड करना अच्छे से, फिर आपको ना ऑलरेडी समझ में आ जाएगा कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, किस तरीके के रिफॉर्म्स होने चाहिए। बेसिकली ये है कि भाई ऑर्डिनरी पीपल को और मौका दिया जाए, स्मॉलर पार्टीज को मौका दिया जाए आगे बढ़ने का। इसके अलावा देखो हमने यहाँ पर ये भी पढ़ा था ना कि जिनके क्रिमिनल कनेक्शन होते हैं ना, ऐसे लोग अगर उम्मीदवार के तौर पर चुनाव को लड़ना चाहते हैं, ऐसे लोगों को मेजर पार्टी की टिकट जल्दी मिल जाती है एंड ये लोग दूसरों को पुश कर देते हैं। पुश करने का मतलब है कि भाई दूसरों को तो मौका ही नहीं मिलता, जिनके पास क्रिमिनल कनेक्शन है उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाती है। सो बेसिकली कहने का मतलब है कि हमें यहाँ पर ये तरीके के रिफॉर्म लाने हैं कि जिनका क्रिमिनल कनेक्शन है उनको टिकट देनी ही क्यों है, ठीक है। इसके अलावा एक ही फैमिली के मेंबर्स जो है वो ही पॉलिटिकल पार्टीज में पार्टिसिपेट करें, वो ही पॉलिटिकल पार्टी को डोमिनेट करें, ये भी नहीं होना चाहिए। तो हमें इस तरीके के सुधार लाने हैं इलेक्टोरल सिस्टम में, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, यहाँ पर आपको time to time important notifications मिलती रहती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video.